हेलो एवरीवन, आज मेरे पास एक H61 का मदरबोर्ड आया है, ठीक है, जो आपका ऑप्टिप्लेक्स वगैरह है ना, डेल का छोटा वाला थीन वाला जो मशीन आता है CPU, उसके अंदर में ये लगा हुआ था, ठीक है। इसका मॉडल नंबर इधर पे लिखा है MIH61R space देके MB, number है 10097-1। ओके, तो ये बोर्ड में कस्टमर ने बताया है ये बोर्ड NO POWER में है, ठीक है, तो ट्रिगरिंग नहीं हो रहा है, तो ये मुझे बोल के दिया गया है, ठीक है। तो ये एक हमारा जो डीलर के पास से ये हमें रिसीव हुआ है, हमें देखना है, हमें इसे रिपेयर करना है, इसका क्या फॉल्ट है मालूम नहीं। सेकेंड जनरेशन का प्रोसेसर लगा हुआ था, ठीक है, 645 का। एनीवे, तो ये बोर्ड हम लोग आज स्टडी करेंगे, देखेंगे ये बोर्ड क्यों नहीं चल रहा है। तो आज का ये जो केस स्टडी होने वाला है, ठीक है, ये आप ज़रूर देखो, because इसके मैं जैसे ये वीडियो मैं बनाना चाहता हूँ ऐसे जो एकदम बिगिनर हो और एडवांस हो, ठीक है, बोथ लोगों के लिए काम है। और एकदम स्टेप बाय स्टेप एकदम डेड मदरबोर्ड को कैसे हम लोग रिपेयर करते हैं उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो इसका स्कीमेटिक बोर्ड व्यू हमें देखना है, हमें मोस्ट प्रोबेबली ये मेरे पास अवेलेबल है। तो मेरा जो टेलीग्राम का ग्रुप है, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो तो ज़रूर उसमें ज्वाइन करो, ठीक है। जस्ट टेलीग्राम के लिंक जो ये वीडियो है इसका डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जो ग्रुप का लिंक है उधर पे आप चले जाओ, उधर पे बहुत सारे लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, आप सभी के लिए। सो मैं तो ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता हूँ, उधर पे बहुत अच्छा बंदे हैं जब जो एवरी टाइम सबको हेल्प कर रहा है, और वो लोग तो 24/7 आप लोगों को सपोर्ट कर रहा है, ऐसा है दो चार लोग, ठीक है। सो वो मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, वो लोग हमारे कम्युनिटी से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो ये मेरे लिए तो बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये वीडियो में मैं इधर पे मैं जस्ट इस बोर्ड को रिपेयर करूँगा, ठीक है, ट्राई करूँगा रिपेयर करने को, देखते हैं हम लोग रिपेयर कर सकते हैं कि नहीं। बट कोई भी डेड मदरबोर्ड आ जाए आपके पास, ठीक है, डेस्कटॉप का, ये डेस्कटॉप के ऊपर काम कर रहे हो तो डेस्कटॉप के ऊपर ही बात करते हैं, ठीक है। तो डेस्कटॉप और लैपटॉप में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, बट ये डेस्कटॉप के बारे में ही डेडिकेटेड वीडियो है, ठीक है।
तो कैसे हम फॉल्ट फाइंडिंग करते हैं, कैसे आपको अप्रोच से आगे जाना है, ये सब इधर पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ये जो वीडियो अगर जो भी देख लेगा पूरा, मुझे नहीं लगता है उसको कोई भी इंस्टीट्यूट वगैरह में लेसन लेना, क्लास करना अलग से ज़रूरत होगा, because simple term में हम लोग आगे जाएंगे, ओके। और देखेंगे फॉल्ट मैं भी नहीं जानता हूँ, ठीक है, इधर पे क्या हुआ है, पर देखेंगे आप सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, ओके। दूसरा बात है, जब भी आपके पास मदरबोर्ड रिसीव हो, कोई भी कंडीशन पे हो, कोई ना कोई प्रॉब्लम से ही वो आपके पास रिसीव हुआ है, राइट, तो आप उसमें फिजिकली 10 to 15 minute ज़रूर देना, ठीक है, फिजिकल इंस्पेक्शन के लिए। आप देख सकते हो मैंने इसका कनेक्टर पूरा जो बिग फैन लगा होता है उसे ओपन करके साइड कर दिया, because वो अगर लगा रहेगा तो मैं अच्छे से इसका जो फिजिकल है वो नहीं कर सकता हूँ। कनेक्टर वगैरह हटा के आपको फिजिकल करना है। फिजिकल का मतलब है आप अच्छे से देखो बोर्ड में किधर पे कोई आपको डैमेज नज़र आ रहा है कि नहीं, कोई आईसी फूटा है, कोई डिस्कलरेशन हुआ है मदरबोर्ड में, ओके। और जो धूल है, ठीक है, जो डस्ट हमारा मदरबोर्ड में कलेक्ट होता है वो भी एक बहुत अच्छा इंडिकेशन का काम करता है। अगर समझो आपके पास कोई भी मदरबोर्ड आए, ये समझो आ गए, ठीक है, बहुत धूल मिट्टी रहता है, मैंने इसे फिजिकली देखा, कुछ नहीं मिला, धूल इसके बाद साफ करके टेबल पे लेके बैठा हूँ, ठीक है। बट धूल पहले साफ करने से भी पहले आपको फिजिकल में देखना है। देखो अगर धूल इधर पे जम जाएगा, ठीक है, धूल तो जमेगा ही। अगर समझो कोई भी, आप समझो आपका ऑडियो आईसी शॉर्ट है, ठीक है, तो धूल के वजह से इधर पे जो धूल वगैरह जमेगा वो भी इसके साथ जब ये आईसी शॉर्ट होके हिट होगा ना, तब इसके साथ वो धूल भी जलेगा, ठीक है। तो आप जब धूल का पैटर्न को एक बार देख लोगे ना, तो ये जो चीज़ है इधर पे जो मार्किंग है ना, वो आपको अच्छे से दिख जाएगा, ठीक है। तो जब भी मदरबोर्ड आपको मिले, धूल वगैरह साफ करने से पहले पहले देख लो ये धूल में कोई भी कंपोनेंट अलग से नज़र आ रहा है कि नहीं, ठीक है, डिस्टिंग्विश कर सकते हो कि नहीं आप, जो हाँ भाई इसमें ना कुछ लग रहा है प्रॉब्लम, ठीक है, तो आप धूल साफ करके उधर पे एक बार चेक करो, उधर से ही प्रॉब्लम है ऐसा नहीं बता रहा हूँ, बट देखो अगर कोई भी एरिया पे ना शॉर्टिंग होता है, वो एरिया गर्म होता है, उसके वजह से आपका जो ये मदरबोर्ड का कलर है वो भी चेंज होता है, धूल का भी कलर चेंज होता है, ठीक है। ये मेरा एक्सपीरियंस है, आपसे साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। आप नेक्स्ट बार जब भी आप काम करोगे तो आप ज़रूर इसे चेक कर लेना, ठीक है, आपको फ़ायदा मिलेगा। तो फिजिकल में टाइम देना है, तो बहुत टाइम क्या होता है फिजिकल वगैरह में हम लोग देखते हैं अगर समझो ये जो जंपर वगैरह है, ठीक है, इधर पे तो मार्किंग किया गया है, वाइट वाइट से मार्किंग है, इसका मतलब 1 2 है। तो बहुत सारे मदरबोर्ड में ऐसा होता है जंपर मिसिंग होने के वजह से पावर ऑफ हो जाता है, जंपर इधर से इधर कर दो तो पावर ऑफ हो जाता है, ठीक है, ये सब भी होता है। कस्टमर लोग जो आजकल यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो मिलता है तो बहुत लोग क्या करते हैं, पहले यूट्यूब से देख के ट्राई करता है, उसके बाद हम लोगों के पास भेजता है। जब देखता है वो खुद नहीं रिपेयर कर सकता है मदरबोर्ड को, ठीक है, वो ख़राब कुछ नहीं है, वो ओके है, बट आपको ये ध्यान रखना है थोड़ा सा छेड़खानी हो सकता है मदरबोर्ड में, ठीक है। अगर एकदम क्लीन मदरबोर्ड मिल रहा है तो धूल मिट्टी किसी ने साफ किया है तो थोड़ा सा तो चेक किया होगा, ठीक है, जो जनरल है आरटीसी वगैरह, ठीक है, ये सेल वगैरह चेंज करके, पावर सप्लाई चेंज करके, सिंपल जो चीज़ है वो कर सकता है, जो वो करके देखेगा। तो इस मदरबोर्ड को आज हमें रिपेयर करना है, तो चलो इसे पावर ऑन करते हैं और देखते हैं इधर पे हमें क्या देखने को मिलता है। मैंने जस्ट इसे रिसीव किया है, ठीक है, धूल मिट्टी साफ करके फिजिकल 15 मिनट, 10-15 मिनट मुझे नहीं लगता है आज इंस्पेक्शन करने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। तो जल्दी जल्दी मैंने एक मेरा मैग्नीफाइंग ग्लास है, इसके हेल्प से जल्दी जल्दी देख लिया, धूल मिट्टी साफ कर लिया। उसके बाद पावर ऑन करके मैं अभी देखूंगा इसका क्या है स्टोरी, ठीक है। तो चलो पावर ऑन करते हैं। ओके, इधर पे इंडिकेशन है, ये एक अच्छा बात है, ठीक है। इसका मतलब तो हमारा 3.3 LDO बन रहा होगा, ये मोस्ट प्रोबेबली आपका LDO line से ही जुड़ा है, ठीक है। तो if panel थोड़ा सा अलग है, ठीक है, देख सकते हो ये if panel है हमारा। If panel का मतलब फ्रंट पैनल जिधर से हमारा पावर ऑन होता है। तो इधर पे हमें देखना है कौन सा पिन पे 3.3 है, ओके। उसके बाजू वाला अगर ग्राउंड है तो हम लोग उधर से ही चालू कर देंगे हमारा पावर बटन के लिए, ठीक है, because power button में 3.3 तो आना ही चाहिए, because ये लाइट भी जल रहा है, ठीक है। तो अभी तक तो नहीं मिला, सभी ज़ीरो है, ये एक अच्छा बात है। ओके, ये 3.3, यस, ये 3.3 है, ठीक है, ये 3.3। एक सेकेंड, मेरा एक कॉल आ रहा है, 1 सेकेंड रुक जाओ, सॉरी एक कॉल आ गया था। तो जो मैं ट्रेस कर रहा था वो है ये वाला पिन, राइट, यस, इसमें 3.3 आ रहा है। तो ओके, पावर बटन में 3.3 है और इसके बाजू वाला हमारा ग्राउंड है। तो चलो एक बार ट्रिगर करके देखते हैं, ठीक है। मैं एक छोटा सा फैन लगा लेता हूँ, अगर ट्रिगरिंग की वजह से कुछ भी हरकत हो तो आपको थोड़ा सा पहले देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये इसका फ़ैन नहीं है, हाथ में मिल गया तो लगा देते हैं, ठीक है। इंटेल का फ़ैन है, कोई भी फ़ैन लगाओ चलेगा अगर बोर्ड ऑन होगा, ठीक है। चलो तो ट्रिगरिंग करते हैं। नहीं, देखो ये मैंने शॉर्ट किया, ओके, ये दो पिन को एकदम प्रॉपरली शॉर्ट कर रहा हूँ, बट इसका कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, ठीक है।
चलो ठीक है, तो बोर्ड हमारा एग्जैक्टली जो डीलर ने बताया है डेड है तो डेड ही है, ठीक है। तो ठीक है, हम लोग एक बार देखेंगे इसका जो एक बार PCI express जो स्लॉट है, छोटा वाला स्लॉट, इसमें हमारा डिबग कार्ड को इंसर्ट करके देखते हैं। ओके, इधर पे 3.3 स्टैंड बाई का सप्लाई नहीं आया है, ठीक है, नहीं आया है। सो इस पॉइंट पे आपको थोड़ा मैं रुकने को कहूँगा, because मैं थोड़ा पावर ऑफ कर देता हूँ इसे, ठीक है। मैं इस पॉइंट को आपको थोड़ा सा रुकने को क्यों बोल रहा हूँ, because देखो हमारा ये जो मदरबोर्ड है, जो डेल का है, लेनोवो का है और HP का है, ठीक है, कॉमर्शियल बोर्ड है ये सब, ठीक है, रेगुलर बेसिस में आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। ऐसा अगर बोर्ड कभी आ जाए आपके पास तो ऐसा ज़रूरी नहीं है इधर पे पावर स्विचिंग ऑन होने से पहले ही इधर पे आ जाएगा, but most of the time हम लोग अगर नॉर्मल कोई भी मदरबोर्ड लेंगे तो इधर पे हमें 3.3 मिलेगा, ठीक है। तो ठीक है, वो हम लोग देखेंगे इसका स्कीमेटिक, चलो देख लेते हैं स्कीमेटिक, ठीक है, डाउनलोड कर लेते हैं स्कीमेटिक। और इधर पे तो और कुछ भी नहीं है। ओके, एक चीज़ मैंने नहीं देखा, बायोस का पिन नंबर 8 में कुछ है क्या? ऐसा नहीं है पावर बटन से पहले ही वो बनेगा, हो सकता है बने, हो सकता है पावर बटन प्रेस करने पे बने, जस्ट हम लोग देख रहे हैं। नहीं भाई कुछ नहीं है, जस्ट हमारा पावर बटन पे 3.3 अवेलेबल है, स्विचिंग नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ठीक है, कोई बात नहीं, चलो एक बार देख लेते हैं RTC cell. Okay, RTC में वोल्टेज है, ठीक है, 3 वोल्ट है, और ये RTC का डायोड है, ठीक है। तो RTC का डायोड में ये 3.3 आ रहा है, ठीक है। ये बैटरी का वोल्टेज आ रहा है, आपको मल्टीमीटर दिख रहा है ना, ठीक है, प्रॉपरली दिख रहा है। तो एक मैं देख रहा हूँ 3.3, ये LDO वाला सप्लाई है, ठीक है। ये हमारा बैटरी का सप्लाई है, थोड़ा सा लो है, ठीक है, और आउटपुट में ज़्यादा जो है वो ही जाएगा, ठीक है, 3.1। तो RTC VCC भी बन रहा है, और आपका क्या है, आपका जो इधर पे जो आपका क्या बोलते हैं फ्रंट पैनल, इधर पे भी वोल्टेज बन रहा है, ठीक है। तो चलो अभी स्कीमेटिक निकालने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा तो हम विदाउट स्कीमेटिक भी चेक कर सकते हैं ना, ज़रूर, वो तो हमें जानना ही पड़ेगा, because सब टाइम हमें स्कीमेटिक नहीं मिलेगा ना। तो हम लोग क्या करेंगे, because आपका RTC cell बन रहा है, ओके, मैं थोड़ा मेरा ऑसिलोस्कोप को स्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो RTC मेरा सेल का वोल्टेज है, LDO है, इधर पे पावर बटन पे वोल्टेज है। तो मोस्ट ऑफ the time हमें देखने को मिल सकता है हमारा जो ऑसिलेटर है, ठीक है, ये 32 का किलोहर्ट्ज़ का जो हमारा फ्रीक्वेंसी है वो हमें मिल सकता है। अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, एक बार हम लोग उसे ढूंढने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट है, मैं थोड़ा सा नीचे लेके ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है, ये इधर से देखेगा, ठीक है। सो आपको दिख रहा है वो, ओके। तो आरटीसी सेल मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट कर रहे हैं ऑसिलोस्कोप के ऊपर वीडियो आएगा, थोड़ा सा रुक जाओ, मेरा काम का थोड़ा प्रेशर कम होने दो, मैं ज़रूर बना दूंगा, ठीक है। मैं चाहता हूँ इधर पे एक पेन ड्राइव लगा देते हैं, ठीक है, जो अगर मिल जाएगा तो उसका फ्रीक्वेंसी को थोड़ा कैप्चर कर लेंगे आपके लिए, ओके। तो पेन ड्राइव मैंने लगा दिया, बहुत अच्छा। तो अभी क्या करते हैं, इधर पे हमारा LDO है, देखो लाइट जल रहा है प्रॉपरली। इधर पे हमारा RTC cell लगा है, ठीक है, चमक रहा है पूरा। और ये हमारा RTC का क्रिस्टल है। तो चलो RTC का क्रिस्टल का इनपुट और आउटपुट चेक करते हैं। ओके, बहुत ख़राब कुछ बन रहा है, ग्राउंड प्रॉपर है, ग्राउंड है। थोड़ा सा वोल्टेज को मैं इंक्रीज़ करता हूँ, मेरा फ़ोन को साइड कर देते हैं, ठीक है। फ़ोन आ सकता है इसलिए फ़ोन इधर पर लेके बैठ गया था। तो इधर पे लग के मैं थोड़ा सा इसका जो वैल्यू है इसे थोड़ा इंक्रीज़ करूँगा, ओके। और अभी थोड़ा सा टाइम, अरे मेरा देखो भाई कैमरा पूरा लटक गया <laughs> कैमरा लटक गया, ठीक है, लटक गया तो लटक गया, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है, कुछ नहीं कर सकते हैं हम। सो ठीक है, हम लोग चलो ऑटो प्रेस करके कर लेते हैं इसे, ठीक है। चलो ऑटो, ओके आ रहा है हमारा, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा हमें एडजस्ट करना पड़ेगा, ओके। ये इनपुट है और ये आपका आउटपुट है, ठीक है। सो थोड़ा सा मैं इसे एडजस्ट करने की ट्राई करता हूँ, ठीक है, because ये थोड़ा सा गलत आ रहा है। हाँ, अभी एकदम प्रॉपर है, देख सकते हो 32.76 है, ठीक है। मैं आपके लिए एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, स्क्रीनशॉट हो रहा है। मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा बिग भी आप कर सकते हो इसे, ठीक है। आप इधर पे मेजर ऑल पैरामीटर्स पे आप देख सकते हो, ठीक है। ऑल पैरामीटर्स पे भी आपका प्रॉपर 32.7 आ रहा है, तो इसका भी मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, ओके। तो मेजर ऑल पैरामीटर्स को बंद करते हैं। ये आपका इनपुट है, ठीक है, जो PCH generate कर रहा है। अभी ये जो क्रिस्टल है इसे वो एम्पलीफाई करेगा, ओके। सो ये आपका आउटपुट है, देखो एकदम क्लियर, ठीक है, 32.76 एकदम मैं देख सकता हूँ उधर से। आपके लिए मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ, ये स्क्रीनशॉट, मेजर ऑल पैरामीटर्स, ठीक है, 30, ओके, हाथ मेरा हिल गया, 32.76 मैं देख सकता हूँ। चलो ओके, ये भी सेव हो गया। तो ऑल पैरामीटर्स बंद कर देते हैं। तो एक बार फिर से मैं दिखा देता हूँ विदाउट एनी प्रॉब्लम। देखो 32 का इनपुट बन रहा है, ठीक है। ऐसा क्यों दिखा रहा है, मैं थोड़ा सा स्केल डिवीजन, टाइम डिवीजन को जो है उसे इंक्रीज करके रखा हूँ ये, ठीक है। ये इनपुट क्रिस्टल का, ठीक है, आप देख भी सकते हो, मैं पूरा क्रिस्टल में ही चेक कर रहा हूँ। ये प्रॉपर आउटपुट, ठीक है, एकदम परफेक्ट है, कोई ग्लिच नहीं है, कोई फ्रीक्वेंसी में डिस्टर्बेंस नहीं है, बहुत अच्छा। इसका मतलब मोस्ट ऑफ the time हमें देखने को मिलता है, इसका मतलब है हमारा मोस्ट जो आरटीसी सेक्शन है वो ओके जा सकता है, ठीक है। अरे भाई आज तो मेरे से बहुत बड़ी एक चीज़ हो गई, ठीक है। देखोगे, ये देखो, ये खुल के हाथ में आ गया। ओके, थोड़ा सा रुको, ठीक है, थोड़ा सा मैं वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ओके, एक सेकेंड। तो मेरा थोड़ा जो <laughs> ये क्या बोलते हैं, ये जो हमारा ट्राइपॉड है ना जिससे मैं माउंट करता हूँ, वो ही निकल गया था टेबल से, ठीक है। <laughs> तो सॉरी। तो आपने देखा इधर पे प्रॉपर आपका 3.3 वोल्ट बन रहा है, इधर पे आपका क्रिस्टल भी ओके है। तो इसका मतलब हो सकता है आपका जो आरटीसी सेक्शन है वो हो सकता है ओके है, ठीक है। तो अभी तो हम लोग स्कीमेटिक्स के बिना कुछ भी नहीं कर सकते, because इधर पे हमें रजिस्टर को फाइंड करना है। तो आरटीसी सेक्शन को चेक करने से हमें क्या क्या देखना है, आरटीसी का रिक्वायरमेंट चेक करना है पूरा, ठीक है। तो क्रिस्टल में फ्रीक्वेंसी बन रहा है वो काफ़ी नहीं है, हमें देखना है आरटीसी रीसेट, एसआरटीसी, इंट्रूडर और जो INTVR enable है, ठीक है, INTVR enable. तो 4 पॉइंट को हमें चेक करना है 3.3 के लिए इनपुट आउटपुट में। ओके, तो चलो देखते हैं। तो एक सेकंड मैं देख लेता हूँ, हमारा ग्रुप में ही मोस्ट प्रोबेबली है। मॉडल नंबर है MIH61, MIH क्या हो गया भाई, MIH61, okay, R-MB। हाँ मेरा ग्रुप में है, ठीक है। चलो स्कीमेटिक तो मिला, बट इधर पे मुझे बोर्ड व्यू भी चाहिए, because इधर पे तो बहुत सारा कंपोनेंट है। तो चलो एक बार बोर्ड व्यू देख लेते हैं, इसका बोर्ड व्यू मिलता है कि नहीं, ठीक है। स्कीमेटिक है हमारा ग्रुप में, ये विनापिक्स का ओरिजिनल स्कीमेटिक है, ठीक है। सो ऐसे के बिना तो कोई नहीं देगा, बट हमारे ग्रुप में आप देख सकते हो, वन सेकेंड, आप देख सकते हो हमारे ग्रुप में ये है, ठीक है। ग्रुप में एक्टिविटीज़ भी चल रहा है, तो मैं थोड़ा सा <laughs> मेरा जो वाईफाई है वो बंद कर दूंगा, ठीक है। तो आ गया, ठीक है, आपका जो भी डायग्राम है, ठीक है। और इधर से जो मैं इसे क्लोज़ कर देता हूँ, वाईफाई भी बंद कर देता हूँ। मैंने एक इधर पे टॉप का, ये टॉप, ये इसका बोर्ड व्यू है, ओके। चलो वाईफाई बंद कर देते हैं, नहीं तो आपका मैसेज आता ही रहेगा। थोड़ा सा रुक जाते हैं, ठीक है। ये आ गया, यही है ना। जूम क्यों किया गया है भाई, जूम बैक हो, बैक हो जा, हाँ यही है एकदम प्रॉपर, ठीक है। कोई बात नहीं, थोड़ा सा हाथ में लग के ज़्यादा ही जूम हो गया था। ये एकदम प्रॉपर यही मदरबोर्ड है, ठीक है। मैं ये SIO को देख लिया, ये देखो SIO, ठीक है, इसे मैं देख लिया। तो अभी क्या हो रहा है, अभी हमारा इधर पे पावर प्रेजेंट है, RTC का क्रिस्टल में हमारा पावर है, ठीक है। तो चलो हम लोग RTC को सर्च करते हैं, ठीक है। ये हमारा मदरबोर्ड है, चलो सर्च करते हैं। पहले ही RTC VCC तो बन रहा है डायोड में, मैंने पहले दिखा दिया, ठीक है। VCC check करने का कोई भी ज़रूरत नहीं। ये डायोड, ओके, ये डायोड पे हमारा बन रहा है, ये डायोड पे, ठीक है। सो ये मैंने पहले चेक कर दिया, इसलिए VCC को नहीं चेक कर रहा हूँ। तो RTC reset search करते हैं, ओके। RTC RST hash वगैरह छोड़ो, डायरेक्टली सर्च करो, ठीक है। ओके, इधर पे एक अच्छा सा डायग्राम भी है, इसे हम फॉलो कर सकते हैं। इधर पे बहुत सारा कुछ लिखा गया है। अब मॉडल नंबर देख लो मदरबोर्ड का, ठीक है। ये है 10097-1, ठीक है। ये मेरा ग्रुप में है विनाफिक्स का स्कीमेटिक, आप इधर से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो, कोई बात नहीं। इधर पे बहुत अच्छा है। ये देखो एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ। तो इधर पे हमारा पावर सीक्वेंस डायग्राम भी है। तो ये बोर्ड तो 100% रिपेयर होने ही वाला है, ठीक है। हमारे पास सभी है, ठीक है। पावर सीक्वेंस डायग्राम है, बोर्ड व्यू है, स्कीमेटिक है, तो हम अटकेंगे क्यों बताओ, अगर ना PCH ख़राब हो जाए, ठीक है। PCH ख़राब हो गया तो <laughs> मुझे नहीं बात उधर पे मालूम, ठीक है। तो इधर पे मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, किधर पे ये लेके आया मुझे देखते हैं। ओके, ये देखो ये क्या है, ये PCH है, Cougar point, okay, Cougar point माने 61 का PCH, ठीक है। सो 61 मदरबोर्ड। तो इधर पे हमारा ये हमारा RTC का सेक्शन है, ठीक है। तो इधर पे देखो पहले ये है, इधर पे देखो RTC reset hash, SRTC reset hash, intruder hash, इसके बाद पावर ओके है उसे छोड़ो। इसके बाद RTC ये है INT VRM enable, okay, INT VRM enable. तो ये चारों को हमें चेक करना है, किसको किसको, RTC reset, SRTC reset, intruder and हमारा INT VRM enable. Okay, ये हमारा डायरेक्टली RTC के लिए जिम्मेदार है। और PCH जो लिखा है RTC X1 and X2, ये हमारा क्रिस्टल है। तो क्रिस्टल में तो हमने देख लिया, ठीक है, फ्रीक्वेंसी बन रहा है, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे इधर पे हमारा जो 4 पॉइंट है वो पॉइंट ओके है कि नहीं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को फिर से इधर पे माउंट कर देता हूँ। ओके, अरे भाई पावर बटन क्लिक नहीं होना चाहिए, नहीं तो बंद हो जाएगा वीडियो फिर से, ठीक है। आप लोग देख सकते हो, गुड। तो मैं ट्राई करूँगा वीडियो को एडिट करने के टाइम पे छोटा सा इधर पे दे दूँ, ठीक है, इधर पे देने का ट्राई करूँगा। ओके, तो अभी देखते हैं, इधर पे दिख रहा है मुझे। ओके, मैं इधर से ही स्क्रीनशॉट लेता रहता हूँ, ठीक है। तो मुझे जो चेक करना है वो है, अब जब वीडियो एडिटिंग होगा, अरे भाई किधर चला गया, हाँ, जब वीडियो एडिटिंग होगा तब मैं इसे संभाल लूँगा, कोई चिंता नहीं। तो हमें चेक करना है ये RTC intruder, ये तीन को पहले चेक करना है हमें, RTC reset, SRTC, SRTC reset, intruder, और लास्ट में चेक करना है ये INT VRM enable. Okay, INT VRM enable. तो ये सब में आपका वोल्टेज आना ही चाहिए, ठीक है। तो इसका जो आपका रजिस्टर होता है उसका इनपुट आउटपुट हम लोग चेक करेंगे। Okay, input output both side को आपको चेक करना है। ओके, ठीक है। तो इधर पे चलो RTC intruder, okay, तो RTC pull up register, इसे हम लोग कॉपी करते हैं। लिखा हुआ है RTC PCH RTC pull up register, ठीक है, कोई बात नहीं, पेस्ट। तो ये किधर पे जा रहा है, कोई ना कोई रजिस्टर पे जा रहा होगा। ओके, इधर पे एक अच्छा एक सीमॉस का कनेक्टर है। ये जो कनेक्टर होता है ना, ये ऐसा कनेक्टर पे जा रहा है, ठीक है। पुल अप रजिस्टर, रजिस्टर का नंबर है ये R468, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। चलो टॉप व्यू में जाते हैं, R468 दबाते हैं। आजा भाई, आ गया क्या? थोड़ा जूम कर लेते हैं। हाँ दिखा रहा है, नहीं है, नहीं नहीं मिल गया, R468। Okay, इधर पे एक कनेक्टर है, कनेक्टर का नंबर है लिखा हुआ है CMOSCLR, ठीक है, CMOS clear 1, तो यही है CMOS clear 1, ठीक है, यही। सो मैं थोड़ा सा आपको दिखा देना चाहता हूँ, मैं ना ये ऐसे वीडियो नहीं बना सकता हूँ, थोड़ा सा दिक्कत होता है मुझे, ठीक है। मुझे लगता है आपको नहीं दिखाने से आपको थोड़ा सा समझने में दिक्कत आ सकता है, ठीक है। तो ये देखो मैंने क्या किया, एक ही साइड में है। मैंने क्या किया, इधर पे PCH RTC reset का जो पुलअप है इसे सर्च किया, उधर पे था वो, ठीक है, और वो इधर पे लेके आया। ये CLR का पहला CLR का रीसेट का पॉइंट है, ठीक है, क्लियर का, और ये रजिस्टर मैं फाइंड करना चाहता था। तो इसका एक साइड पे आपको जो LDO voltage है वो मिलेगा। ये देखो बैटरी से कनेक्टेड है, ठीक है, बैट लिखा है, इसका मतलब बैटरी V3P0 3 volt battery VREG, VREG का मतलब LDO supply. तो LDO supply हमारा आएगा R468 पे और निकल के इस पॉइंट पे आएगा, ठीक है, ये हमारा क्लियर पॉइंट पे। तो ये जो क्लियर पॉइंट है 1 2 शॉर्ट होगा, 2 नंबर पे कुछ नहीं। तो देखो 1 2 शॉर्ट है, ये इधर पे लिखा है, देखो ये लिखा है छोटा छोटा करके, तो 1 2 शॉर्ट है, ओके, बट इधर पे आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग रजिस्टर को इधर पे मैंने रजिस्टर को सर्च किया है जो R468 है टॉप व्यू में, तो R468 इधर पे ब्लू किया है, तो इसका मतलब ये जो हमारा कनेक्टर है इसका पास में ये रजिस्टर है, ठीक है, ये देखो रजिस्टर। तो मोस्ट प्रोबेबली ये हो सकता है, कोई भी हो सकता है, थोड़ा सा देख लेंगे, because ये 69 है, ये एक कैपेसिटर होगा, तो यही हमारा RTC का रीसेट का ओके रजिस्टर हो सकता है। तो मैं थोड़ा सा मेरा फ़ोन का ये कनेक्टर को मैं ठीक कर लेता हूँ, ठीक है, आप लोग देख सकते हो प्रॉपरली। <coughs> सॉरी, ये ढीला हो रहा है, ठीक है, गुड, चलो प्रॉपर है। चलो अभी सर्च करते हैं। तो एग्जैक्टली मैंने जो बोला था, इधर पे हमारा एक कैपेसिटर है, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा इधर पे जूम करके दिखा देता हूँ, आप आ जाओ, ठीक है, आ गए आप लोग। तो ये देखो, ये आपका जो सीमॉस CRL clear का ऑप्शन है ये है, और इधर पे मैंने उधर पे दिखाया था बोर्ड व्यू के मुताबिक एक रजिस्टर, एक कैपेसिटर, एक रजिस्टर। ये रजिस्टर हमारा 68 है, 468। तो इधर पे ये रजिस्टर का बोथ साइड में आपका 3.3 मिलना चाहिए, ठीक है। तो फिर से आप लोगों को मैं थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ, ओके, ये बड़ा एक बोर्ड है इसलिए थोड़ा सा दिक्कत है। <coughs> चलो, तो ये रजिस्टर का इनपुट आउटपुट को चेक करते हैं। ओके, ये आ रहा है, ठीक है, ये इनपुट है आउटपुट है हमें नहीं मालूम, तो हम लोग जस्ट चेक कर रहे हैं बोथ साइड को क्या हो रहा है भाई, बोथ साइड को हमें वोल्टेज चाहिए। ओके, 3.08 ओके है, बैटरी 3.14, ठीक है, तो 14 जो ज़्यादा है वो हमारा इनपुट है, थोड़ा सा कम जो है वो हमारा आउटपुट है, 20 किलो ओम का है, ठीक है। तो RTC RST reset हमें मिल गया, ठीक है, चलो RTC reset मिल गया तो बहुत अच्छा है। अभी थोड़ा हम लोग सर्च करते हैं SRTC, ठीक है। तो SRTCRST enter. Okay, एक पुल अप इधर पे मुझे मिल रहा है। ओके, उसके साइड में ही है, देख लेते यही है क्या, एक बार 1 सेकेंड आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। हाँ यही है। तो इधर पे देखो, ओके हाँ इधर पे देखो, मैंने फिर से सर्च किया SRTC reset, तो आया ये पॉइंट। पहले ये पॉइंट मैंने चेक कर लिया, RTC okay चला गया। अभी हम लोग SRTC का पुल अप देखेंगे कैसा लिखा हुआ है, SRTC, ठीक है, SRTC RST, उसके बाद एक B है, ठीक है, B, उसके बाद हमारा पुल अप, तो यही हमारा SRTC hash है, ठीक है। चलो इसमें हम लोग देखेंगे इनपुट आउटपुट में 3.3 आ रहा है कि नहीं। ओके गुड, चलो तो रजिस्टर नंबर क्या है, चलो ये भी दिखा देता हूँ आपको। देखो ये पॉइंट पे आया, अभी जो पॉइंट हमने चेक किया वो था ये पॉइंट, इसके नीचे में ही एक है, 468 है, ये 79 है। चलो ढूंढ लेते हैं 79 किधर पे है, अब आपको आपके साथ ही ढूंढते हैं। इधर पे 79 है, 479, ठीक है, तो R479 enter. देखो ये मिला ये, तो इधर पे नीचे से 3 नंबर, ठीक है, 3 नंबर में रजिस्टर है R479। चलो देखते हैं वो ही है, वो कनेक्टर के सामने है। हमने ये चेक किया, ये हम लोग देख के हम लोग आगे चले गए, ठीक है। मैं थोड़ा सा ट्वीज़र से और इधर से दिखा देता हूँ। ये मैंने चेक किया, अभी हम लोग इसे चेक करेंगे, ठीक है। 1 2 3 नंबर, तो एक रजिस्टर होगा, कैपेसिटर होगा, फिर से रजिस्टर होगा, फिर से कैपेसिटर होगा, ठीक है। तो ये से हमें चेक करना है। इधर पे क्या आएगा, SRTC, ठीक है, बहुत अच्छा, एकदम स्टेप बाय स्टेप जा रहा हूँ, किसी का भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा इससे, ठीक है। तो चलो एक बार मैं देख लेता हूँ, रजिस्टर कैपेसिटर रजिस्टर एकदम प्रॉपर है, मैंने जो दिखाया उधर पे एकदम प्रॉपर। तो इधर पे आप आ जाओ, मैं पहले दिखा देता हूँ आपको मैं क्या इधर पे चेक करूँगा, ठीक है। बहुत बड़ी समस्या है बोर्ड का ब्रेक होना। तो ये देखो, एक रजिस्टर, ये एक वैल्यू है, ये एक वैल्यू है, ये आपका R479 है। तो मैंने बोला रजिस्टर कैपेसिटर रजिस्टर फिर से कैपेसिटर, देखो ये एकदम सीरियल ही है। तो हम लोग इसका चेक करेंगे, ठीक है, गुड। तो आप लोग ऐसे, हाँ ये तो दिख रहा है मल्टीमीटर प्रॉपरली, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इधर से देख भी सकते हो। तो चलो चेक कर लेते हैं। हाँ तो इनपुट आउटपुट हमें मालूम नहीं, तो ये देखो 3.16 आ रहा है, ठीक है, और इस साइड 3.17 आ रहा है। तो इनपुट 17 है और आउटपुट 16 है, ठीक है, एकदम प्रॉपर है SRTC। तो SRTC भी हमारा क्लियर चला गया। चलो अभी देखते हैं इंट्रूडर, ठीक है। फिर से मैं सर्च कर रहा हूँ पॉइंट को, ओके, फिर से आ गया ये पॉइंट। अभी हमें क्या चेक करना है, इंट्रूडर। ये हमारा इंट्रूडर, इंट्रूडर का हमारा जो पुल अप है उसे हमें चेक करना है, ठीक है। पेस्ट, इधर से सर्च, ये आया, ये फिर से एक रजिस्टर पे हमें लेके गया है इंट्रूडर का। ये कोई कनेक्टर होगा इंट्रूडर का, छोड़ो, बट ये हमारा लाइन है, ये PCH में जा रहा है, इधर से आ रहा है। फिर से वो देखो बैटरी से कनेक्टेड है, वो सेम नेम, ठीक है, वो वीरेज का सप्लाई सेम जगह से कनेक्टेड है। तो यही आपका चेक करने का सबसे इम्पोर्टेंट है। 4R क्या है, 482, ठीक है, तो R482। चलो सर्च करते हैं इंट्रूडर का, R482, enter. Okay, इसका एकदम पहले वाला जो मैंने चेक किया था उसका पहले मैंने बोला था रजिस्टर, उसके बाद कैपेसिटर, उसके बाद रजिस्टर। तो देखो ये देखो पहला वाला उसका रजिस्टर जो है वो इंट्रूडर का है, ठीक है। तो एक ही पॉइंट पे सभी है, ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है, ठीक है। हम लोग इजीली चेक करेंगे, आपके लिए भी आसान होगा इसे समझना, ठीक है। तो मैंने दिखा दिया था पहले से और नहीं दिखा रहा हूँ, एक डायरेक्ट चेक कर रहा हूँ, ठीक है, एकदम पहला वाला रजिस्टर। तो इसका 2.8 है, ओके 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 जा रहा है, ज़्यादा ओके नहीं है, बट 8 8 है। सो ये 2.9 आप पकड़ सकते हो, तो हम लोग इसे ओके ही बताएंगे, ठीक है। देखो 3.17 है और 2.88 है, ओके। तो हम लोग इसे ओके मान के ही आगे जा रहे हैं, बट ये कोई दिक्कत भी हो सकता है, बट वो हम अभी नहीं इसे एक्नॉलेज करेंगे, ठीक है। वो हम लोग आगे जाते हैं, अगर कोई एकदम फाइनली हमें एक फॉल्ट मिल जाता है, एक बड़ा सारा ऑब्वियस फॉल्ट, तो हम उसमें जाएंगे, ठीक है। और अगर ऑब्वियस फॉल्ट कुछ भी नहीं है फिर भी आपका प्रॉब्लम है, तो हम लोग इस रजिस्टर को रिप्लेस करेंगे, ठीक है। और इसका वैल्यू देखेंगे और इसका आउटपुट देखेंगे, कुछ भी, बट अभी नहीं, राइट now not नहीं, ठीक है। तो इंट्रूडर भी मिल गया। चलो हम लोग फिर से आ जाते हैं हमारा PCH का पॉइंट पे, एंड लास्ट जो है इसका, ठीक है, INT VRM enable, ठीक है, इसे सर्च करते हैं।
इधर पे भी हमारा एक रजिस्टर से कनेक्टेड होगा, ये भी आपका RTC के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो ये चार रजिस्टर, क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी आपका ज़रूरत है। देखो इधर पे भी सेम 3.3 आया, बट इधर पे वोल्टेज ड्रॉप मिल सकता है, बट इधर पे R लिखा गया है, हो सकता है ये नहीं हो तो ये डायरेक्ट आएगा, अगर ये होगा तो वोल्टेज डिवाइडर क्रिएट कर रहा है, थोड़ा सा वोल्टेज लो आएगा एज अकॉर्डिंग टू जो वोल्टेज डिवाइडर रूल है। 239 है, 1K है, ठीक है, इसका मुताबिक। बट इधर पे हमें देखना है, तो ये क्या है, 485 है। तो इधर पे और क्या है कुछ, सभी तो इसमें ही था, नहीं 485 तो दिख नहीं रहा है। चलो एक बार सर्च कर लेते हैं, ठीक है। 485 4R 485 enter. Okay, ये थोड़ा सा आगे है 485, देख सकते हो एकदम PCH के बाजू में ये कनेक्टर, ये हमारा चीज़, ठीक है। तो चलो एक बार देखते हैं ये कनेक्टर के सामने ये लिखा तो है 485, ठीक है, आप लोग देख सकते हो। ये देखो, ये 485 सेकंड नंबर। ओके, मैं थोड़ा सा नाखून से नहीं दिखा के ये इधर पे देखो, ये 485 सेकंड वाला, बट ये कौन सा चीज़ है उसे हमें देखना है। रजिस्टर ऐसे लगा है, ठीक है। ये तो दिक्कत है भाई, कौन सा है इधर पे तीन रजिस्टर आपका लगा है ऐसे। ओके, जैसे लगा होता है वैसे ही इसका नोटेशन किया जाता है। मुझे तो नहीं दिख रहा है भाई। ये एक आर है, CC है, आर है, ठीक है। क्या है भाई ये तो मुझे दिख नहीं रहा है। ये शॉर्ट पैड वगैरह नहीं है ना? शॉर्ट पैड नहीं है ना? नहीं, 3 मैंने तो देखा था 390K है। सो ये रजिस्टर किधर पे है? ठीक है, चलो आप लोगों को मैं थोड़ा सा माउंट करके देखता हूँ, ठीक है। माउंट करके मैं थोड़ा सा फाइंड आउट करने के ट्राई करता हूँ कैसा है सर्किट। 3 रजिस्टर ऐसे लगा है, CC करके 2 है, इधर पे वो मिल गया, तो दिक्कत है। <clears throat> Okay, ये वाला हो सकता है। ओके, इधर पे 3 रजिस्टर लगाने की जगह है। ओके, इस पॉइंट पे, ठीक है। मैं थोड़ा सा लाइट जला लेता हूँ इधर से। ओके, मैं दिखाता हूँ। हो सकता है हमारा कौन सा मैंने दिखा अभी, ये एक रजिस्टर, 2 रजिस्टर, 3 रजिस्टर, एक मिसिंग है, तो मिडिल वाला जो है वो हो सकता है, ये मिडिल वाला, ठीक है। तो चलो एक बार वोल्टेज से इसे कंफर्म करने की ट्राई करते हैं। अगर इसमें वोल्टेज आ रहा है तो ज़रूर यही होगा।
यस यही है, ठीक है। देखो 3.16 ये इनपुट है, ओके ये भी ओके ओके, ये बढ़ रहा है थोड़ा सा, हाँ हाँ हाँ, थोड़ा सा इधर पे टचिंग अच्छे से नहीं हुआ था। 3.04, तो 2.4 2.5 वो हम लोग रिजेक्ट करते, वो प्रॉब्लम मानते, बट वो थोड़ा सा अच्छे से पकड़ने से वो ठीक हो गया, तो ओके है। तो हमारा RTC section पूरा ओके चला गया, ठीक है। बट आपका बोर्ड फिर भी ट्रिगर नहीं हो रहा है, ये तो बहुत बड़ी दिक्कत है, ठीक है। ये केस तो मैंने समझा कुछ छोटा होगा, बट ये तो लॉन्ग खींचेगा, ठीक है। इम्पोर्टेंट केस हो गया, ये इम्पोर्टेंट केस का लिस्ट में चला गया। चलो ठीक है, बहुत अच्छा है। ऐसा ही केस आ जाए तो मेरा भी आपको सिखाने में इंटरेस्ट बना रहता है, ठीक है, because ये बहुत अच्छा केस है। तो अभी क्या हुआ, RTC हमने चेक कर लिया। RTC मैंने पहले बताया था ना, इधर पे आ गया आपका क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी, इसका मतलब मोस्ट प्रोबेबली आपका RTC okay है, बट फिर भी आपको कंफर्म करना है डेट केस में, ठीक है। तो हम लोग अभी आईओ पे जाएंगे, ठीक है। चलो आईओ का <coughs> देख लेते हैं, आईओ का बीच में कुछ लिखा हुआ कि नहीं। यू वगैरह, यू से डिनोट किया जाता है IC। हाँ इधर पे देखो, इधर पे दिख रहा है U36, ये आपका आईओ है। ये SMSC का चिप है, ठीक है। 55 क्या है, 14, वही लग रहा है कैमरा से तो उतना ही दिख रहा है। <coughs> चलो स्कीमेटिक में जाते हैं। U36 नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, ये आ गया। चलो ओके, तो देखते हैं इधर पे हम लोग क्या क्या चेक करेंगे। ये U36, okay, तो इधर पे चलो देख लेते हैं हमारा जो ऑन ऑफ है वो आ रहा है कि नहीं। पावर बटन, ये 36 नंबर पिन पे पावर बटन है, ठीक है। पावर बटन पे हाई लो हाई का सीक्वेंस चेक करते हैं, चलो ठीक है। ये अरे सभी सिलेक्ट हो रहा है जब भी मैं कर रहा हूँ, ठीक है। ये ठीक है, दिख गया पावर बटन, इसे हमें चेक करना है, ठीक है, पहले दफ़ा। और क्या RSM reset तो ट्रिगरिंग के बाद बनेगा, वो भी देखना है, बट चलो पहले हम लोग इसे देखते हैं, ठीक है। पावर बटन पे हाई लो हाई है कि नहीं, और PS on का सप्लाई है कि नहीं, 5 वोल्ट, ओके। PS on भी इधर पे मिलेगा, यस, ये देखो PS on. तो 5 वोल्ट का जो ग्रीन वायर का पावर है वो IO पे आ रहा है कि नहीं, because उसे ग्राउंड करना है तो बोर्ड चलेगा, तो ये आपको चेक करना है। पावर बटन आपको चेक करना है। तो चलो पावर बटन से स्टार्ट करते हैं, 36 नंबर पिन, ओके। <clears throat> Pin number 36, good. चलो ट्रेसिंग करते हैं कौन सा पिन है, बहुत ही दिक्कत है मेरे लिए। तो इधर से स्टार्टिंग है 5, 10, 15, 20, 25, 5 5 करके मार्किंग है, ठीक है। 25, 5 ही है ना, नॉट 10 है। 1 2 3 4 5, ओके, 6 7 8 9 10, हाँ हाँ हाँ, 5 5 करके मार्किंग है। तो 10, 15, 20, 25, 30, 35 एंड 36। ये देखो 36 पे हमारा 3.3 बन रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, 3.3 को इधर पे टच करके रखेंगे और एक मेटल के ऑब्जेक्ट से हम लोग जो पहले पावर बटन को ढूंढा था वो था ये दो पिन, तो अभी वो कंफर्म होगा हमने जो ढूंढा था वो 100% ओके है कि नहीं। अभी हाई लो हाई होगा, ये देखो लो हुआ, ये हाई हो गया, पहले हाई था, लो हुआ, हाई हो गया। इसका मतलब हमने पहले एकदम प्रॉपर पॉइंट पे चेक किया था। अब भी देख सकते हो बोर्ड में कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है, बोर्ड आपका डेड तो डेड ही है, ठीक है। चलो 5 वोल्ट PS on देखते आ रहा है कि नहीं। 55 में 5 वोल्ट, तो 30 किधर गया, 35 इधर पे था, तो ये 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, ये 50, ये 55 आ रहा है 5 वोल्ट, हाँ आ रहा है 4.99। गजब का केस <laughs> ये भी मिल रहा है। चलो ये तो बनेगा ना भाई बोर्ड। <laughs> ठीक है, ये भी, ये तो मुझे आयो ख़राब लग रहा है अभी, ठीक है, अभी भी ओके है, ठीक है, ओके। चलो एक बार एक चीज़ देख लेते हैं और क्या हम लोग इधर पे चेक कर सकते हैं। RSM reset वगैरह निकला कि नहीं, ठीक है, ट्रिगरिंग हुआ कि नहीं वो हम देख सकते हैं। RSM reset 60 number पे, 60 पे RSM reset, okay. तो चलो एक बार देख लेते हैं। और हमें आयो का भी VCC check करना है, वो भी हमने नहीं चेक किया, ठीक है। तो चलो एक बार देख लेते हैं। ट्रिगरिंग तो हमने किया है, तो फिर से ट्रिगर करेंगे, बट अभी हम लोग देखेंगे RSM reset कितना नंबर, 60, ओके। तो इधर पे 55 था, ये 50, ये 55, ये 60, ठीक है। तो 60 पे रखते हैं प्रोब, ये देखो 5 वोल्ट है, ठीक है। तो RSM reset high है, RSM reset high है। और इधर पे देखो इसका कॉन्सेप्ट उल्टा होगा, इधर पे होगा RSM reset high है, ठीक है, बट इधर पे एक डॉट है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक बार देखेंगे वो ट्रिगर तो नहीं हो रहा है, हो सकता है ये ट्रिगरिंग के बाद बन रहा है, because मैंने तो ट्रिगर दबा दिया ना। तो हम लोग क्या करेंगे, पावर को ऑफ कर देंगे।
ओके, ये लाइट चला गया, इसका मतलब बोर्ड अब अगर ट्रिगर हुआ भी था, बोर्ड अभी बंद हो गया। हम लोग क्या करेंगे, 60 पे चले जाएंगे, 60, पिन नंबर 60, तो ये 60 है, तो 60 पे हम लोग पावर ऑन करके देखते हैं। देखो ये पावर ऑन करते ही बन रहा है, तो इसका मतलब है आपका जो मदरबोर्ड है, मैंने फिर से बंद कर दिया क्यों। सो आपका जो मदरबोर्ड है, ये मदरबोर्ड है, इसमें RSM reset उल्टा है, ठीक है। इधर पे डॉट भी है, इसलिए ये डॉट को समटाइम ना हमें देखना पड़ता है। इधर पे डॉट भी है, इसका मतलब RSM reset जो है वो अभी हाई है, बट वो ट्रिगर पे वो लो हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत टाइम हमें कंफ्यूज करता है, हम लोग समझते हैं RSM निकल गया, नहीं भाई ये निकला नहीं है, ठीक है। चलो पहला जो हमें स्टेटस चेक करना था वो हमने नहीं किया, तो एक बार VCC check कर लेते, VCC मिलना ही चाहिए, देख लेते। ओके, इधर पे देखो 3 वोल्ट, एक है VCC 3, okay, एक है आपका VCC 3 और एक है SV stand by 3 volt. ये बैटरी का वीरेज का सप्लाई है, ठीक है। बैटरी का सप्लाई, बैटरी तो हमारा ओके है, ठीक है। हम लोग देखेंगे इसमें से हमें एक तो मिलना ही चाहिए, कौन सा मिलेगा? ये नहीं मिलेगा, मोस्ट प्रोबेबली ये मिलेगा, because ये जो है ये आप बोल सकते हो S5 का वोल्टेज है, बोर्ड ऑन होने के बाद बनेगा, बट ये तो स्टैंड बाई है। स्टैंड बाई कब बनता है? पावर ऑन करने पे ही आपका पर्पल वायर से स्टैंड बाई बनता है। तो ये जो हमारा पिन है 24 है, 34 है, 57 है, इसमें VTR पे हमें 3.3 तो मिलना ही चाहिए, ठीक है। चलो देखते हैं पिन नंबर 34 पहले, सॉरी 24, इसके बाद 34, ठीक है। मेरा थोड़ा हिल रहा है मेरा, हाँ ठीक है। तो चलो 24 को पहले चेक करते हैं, आयो में वोल्टेज है कि नहीं, ठीक है। तो 5 volt, sorry 5 number pin, 10 number pin, 15, 20, 25, एक पीछे 24। अरे देखो भाई 0 वोल्टेज, मैंने ठीक पकड़ा ना। एक सेकेंड, 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, यस 24, ये 0 वोल्ट। तो SIO को पावर नहीं मिल रहा है, तो क्या खाब काम करेगा? ओके, अभी 24 हमने चेक किया, 34 में भी है। चलो एक बार 34 देखते हैं। तो 24 किधर था, वन सेकेंड मैं भूल गया। 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, ये 34, ये पॉइंट पे आ रहा है कुछ नहीं भाई, तो नहीं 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 कुछ नहीं, 0।
तो अभी तो और चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है आपका प्रॉब्लम। अच्छा, एक पिन नंबर 6 पे जो क्या बोलते हैं S0 का S5 का वोल्टेज है वो इधर पे है। पिन नंबर 6 VCC3 एक बार देख लेते हैं, वो अवेलेबल नहीं है ना, 5 और 6, ओके ये भी अवेलेबल नहीं है। तो आपका IO dead है, IO में कोई भी पावर ही नहीं है। तो ये 6 इधर पे भी वोल्टेज नहीं है, ये आना भी नहीं चाहिए, वो बाद में आएगा, बट इधर पे 100% मैंने चेक किया 24 34 मिला नहीं। सो मोस्ट प्रोबेबली आपका 3 स्टैंड बाई आपका मिसिंग हो गया। तो ये भी एक उसका रीज़न है। तो हम लोग उस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले देखेंगे पावर ऑफ करते हैं, ठीक है, पावर ऑफ होने देते हैं। लग गया हमारा बजर मोड में, ठीक है। मदरबोर्ड को चेक करना है शॉर्टिंग के लिए, शॉर्टिंग नहीं है ना, LDO line में शॉर्टिंग हो सकता है। तो 5 10 15 20 एंड 25 24, 90 आ रहा है, ठीक है, ओके है, ओके है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो शॉर्टिंग तो नहीं है, 3.3 बनना चाहिए, इससे वोल्टेज गिरेगा नहीं, because ये वोल्टेज बहुत जगह जा रहा है, आपका PCH में ही जा रहा है, तो थोड़ा सा लो है इसलिए, ओके, स्टैंड बाई का वोल्टेज है ना, सो ठीक है। चलो अभी बैक ट्रेसिंग करते हैं हमारा स्टैंड बाई सेक्शन को, ठीक है। तो हमने क्या पाया, हमारा जो RTC section है वो ओके है, बट इसका जो लाइट नहीं जल रहा था उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न है हमारा 3 वोल्ट स्टैंड बाई मिसिंग है, ठीक है। तो वो हम लोग कैसे फाइंड आउट किया, हमारा जो स्कीमेटिक से हमारा जो IO है उसका पावर, तो IO no power में है, तो IO कुछ भी नहीं काम करेगा। तो हम लोग देखेंगे इसका बर्थ प्लेस, तो ये नहीं है, ये VCC के लिए यूज़ किया गया है, ये नहीं है, ये भी कोई यूज्ड है, ये भी पुल अप है, देख सकते हो पुल अप के लिए यूज़ किया है, रजिस्टर के ऊपर में लगा हुआ, ये भी कुछ नहीं है, ये यूज्ड है, यूज़ किया गया है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। बंच ऑफ कैपेसिटर्स लगा है, क्या है भाई इस ये, ओके कुछ भी नहीं है, कैपेसिटर का लाइन है, इसमें भी वोल्टेज आएगा। इधर पे भी पुल अप के लिए यूज़ किया है, इसमें भी कुछ नहीं है, because ये देखो ये पुल अप से हमारा PCH में जा रहा है, ठीक है। तो ओके, इधर पे भी एक पुल अप है 10 किलो का, हमारा जिम्मेदारी इधर पे नहीं लगता है। ये कैपेसिटर है, छोड़ देंगे हम लोग, ये कोई कन्वर्शन नहीं है, आगे जाते हैं। ये भी पुल अप भाई किधर से बन रहा है भाई, ये क्या, ये भी तो पुल अप ही है, ठीक है, ये भी नहीं है, तार है बोर्ड में प्रेजेंट ही नहीं है। चलो आगे चलो, ओके, ये भी आर है, बट ये घूम सकता था, ठीक है। ये आर अगर होगा तो ये नाम से ये नाम पे कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, हम लोग आगे जाते हैं थोड़ा सा, ठीक है, देखते हैं कुछ। इधर नहीं, सॉरी, इधर पे आ रहा था, उधर पे कुछ मिलता है कि नहीं। अरे भाई इधर पे तो आके चला गया मैं। ओके ओके, ये भी नहीं है, इसका बर्थ प्लेस ढूंढ रहा हूँ। अच्छा भाई, ये तो एकदम PSL logic के जैसा है, ठीक है। PSL logic जब पढ़ाऊँगा तब आप समझेंगे ये इसका मतलब क्या है। बट इधर पे छोड़ो, इधर पे देखो V3P3A, इसका मतलब 3.3 वोल्ट का कुछ सप्लाई ऐसे आया। ये R है, इसका मतलब ये प्रेजेंट नहीं है, डायरेक्ट नहीं आएगा, आएगा एक मॉसफेट के थ्रू। मॉसफेट का अगर अंदर का डायोड नहीं, डायरेक्शन देखोगे वो बाहर की तरफ है, इसका मतलब ये P channel है। अंदर की तरफ होगा तो वो N channel है। तो P channel MOSFET है, इसे अगर पास करना है, ये स्टैंड बाई है, तो स्टैंड बाई आपका मिसिंग है। जो आप मैंने देखा, किस में देखा, मैंने देखा आपका कौन सा भाई बताओ, आईओ में। आईओ में देखा आपका ये जो स्टैंड बाई है ये आपका क्या है, आईओ में गा रहा है पावर बन के, तो ये पावर नहीं मिल रहा है। इसका रीज़न क्या है, ये बन रहा है कि नहीं, ये से देखना है, इस मॉसफेट को हमें ढूंढना है, ठीक है। ओके, देखो इधर पे नीचे में इसका 5 वोल्ट का भी ऐसा है, 5 वोल्ट से भी सेम सिस्टम है, सेम लाइन से कनेक्ट है, सास SLP सासफेट। ओके, SLP का सिग्नल मतलब तो PCH से जनरेट होने वाला, तो PCH से होने वाला सिग्नल कैसे पहले बनेगा, ठीक है। चलो आगे जाते हैं। तो हम लोग देखते हैं, बहुत टाइम गलत लिखा होता है, तो हम लोग देखते हैं इसका बर्थ प्लेस क्या है, ये क्या बन रहा है आपका, ये बनेगा तो ये काम करेगा तो ये बनेगा ना, तो इसका बर्थ प्लेस ढूंढते हैं। ओके चलो आ गए हम लोग मेन जगह पे। VCC 5A है, इसका मतलब 5 वोल्ट का से 3 वोल्ट का जो कन्वर्शन है, ये मोस्ट प्रोबेबली आपका कोई ना कोई मॉसफेट हो सकता है, कोई रेगुलेटर, ये रेगुलेटर है, एडजस्ट पिन है, रेगुलेटर है। सो इसका नंबर है U37, हम लोग ढूंढेंगे। इसका इनपुट में 5 वोल्ट आ रहा है, इसका मतलब पर्पल वायर का 5 वोल्ट, और आउटपुट में हमारा 3V V_3PV है। तो जो इधर पे जाएगा, मैंने जो पॉइंट पे सर्च किया इधर पे जाएगा और ये घूम के आपका स्टैंड बाई बनाएगा, ठीक है। तो ये सर्किट को हमें चेक करना है ऑफ कोर्स। तो ये मॉसफेट का नंबर है Q57, ठीक है, इसे हमें याद रखना है। और ये है U37। तो चलो U37 का प्लेसिंग खुद ढूंढते हैं क्या है। U37, enter.
अच्छा, ये साइड में है, ओके, कनेक्टर 24 पिन के बाजू में ऐसे ही लगा। हाँ, थोड़ा सा और बड़ा करो। हाँ, ये देखो, ये 24 पिन का कनेक्टर है, रैम स्लॉट है, आईओ है, ये है। तो ये U37, थोड़ा सा मैं काछे लेके दिखाता हूँ सामने से। U37 mark किया ये, तो इधर पे हमारा ये मॉसफेट, ठीक है, ओके। और U57, U नहीं, Q57 किधर पे है? Q57, okay, आया कुछ? हाँ, इधर पे भी मार्किंग हुआ। 1 सेकेंड, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ। ये देखो, ये Q57 और 61 दोनों में बीच बीच में है। इसके सामने एक कैपेसिटर है, उसके सामने। तो 61 क्या वही 5 वोल्ट वाला है, देख लेते हैं। सॉरी, हैंड, अरे यार किधर चला जाता है ये, हैंड ले लेते हैं। हाँ, ये भी 61, तो 57 एंड 61 वो कैपेसिटर के सामने। तो ये कैपेसिटर, इसके सामने ये दो मॉसफेट, ओके, मिल गया। पीछे में बड़ा मॉसफेट, कैपेसिटर, उसके सामने में छोटा टाइनी दो मॉसफेट, ठीक है, टाइनी दो मॉसफेट है। चलो, बहुत अच्छा हमें मिला है, हम लोग इजीली अब ढूंढेंगे इसे, ठीक है। चलो, तो पावर ऑन करते हैं। पावर ऑन कर दिया, तो देखते हैं इसका स्टेटस क्या है। थोड़ा सा साइड ले लेते हैं। कुछ नहीं है गेट में, ओके, मैंने तो वोल्टेज मोड पे ही नहीं डाला है। गेट में 2 वोल्ट है, तो अगर ये पी चैनल है तो ही 5 वोल्ट पास होगा, ओके। और एन चैनल है, ओ sorry N channel P channel क्या, उधर पे तो लिखा था एडजस्ट, तो ये इसका एडजस्ट वोल्टेज है, इसके मुताबिक इसका आउटपुट बनेगा। तो इनपुट 5 वोल्ट, हाँ 5 वोल्ट बन रहा है, आउटपुट देखो, आउटपुट 3.3 बन रहा है। इसका मतलब, चलो आपको फिर से मैं स्कीमेटिक पे लेके आता हूँ। इसका मतलब है हमारा ये सप्लाई, ये ओके, मैंने जो बताया 1 नंबर पिन, ये फिर से ओपन हो रहा है क्या? नहीं, एक नंबर पिन हमारा एडजस्ट है, ये पे 2.19 और 2.2 आ रहा है, we out से 3.3 निकल रहा है और we इन पे 5 वोल्ट है। तो ये जो पावर है वो इस मॉसफेट का जो क्या बोलते हैं ड्रेन में आएगा, ओके सॉरी ड्रेन में नहीं सोर्स में आएगा, तो सोर्स में आ रहा है और ड्रेन से आउट होगा 3 वोल्ट, ठीक है। सेम 5 वोल्ट भी आएगा, 5 वोल्ट का हम लोग बाद में देखेंगे, बट हम लोग देखेंगे इस मॉसफेट का स्टेटस, इसका ड्रेन पहले सॉरी सोर्स, उसके बाद ड्रेन, उसके बाद गेट का स्टेटस, ठीक है। और ये पी चैनल है, अगर पावर को पास करना है गेट को लो होना पड़ेगा, लो वोल्टेज देना पड़ेगा, कितना, 3.3 वोल्ट से कम, ओके, 1-2 वोल्ट काफ़ी है।
पास कराने के लिए। ये एन चैनल होता तो ज़्यादा देना पड़ता। तो <coughs> ये Q57 है, तो इधर पे हम लोग देखें, ये देखो Q57 and 61, तो ये 57 है, ये 61 है। तो चेक करते हैं, ये हमारा गेट है, <laughs> गेट में हाई वोल्टेज है, 5 वोल्ट है गेट में, इनपुट 3.3 है, आउटपुट में कुछ नहीं होना चाहिए। यस, ये हमारा प्रॉब्लम मिल गया हमें, ठीक है। अगर ये पावर इधर पे नहीं आएगा तो आपका स्टैंड बाई का वोल्टेज आयो को नहीं मिलेगा और आपका बोर्ड नहीं चालू होगा, ठीक है। सेम इसका बाजू वाला भी वैसा ही है क्या? हाँ, बाजू वाला भी वैसा है। तो 5 वोल्ट आके रुक रहा है, ट्रांसफ़र नहीं कर रहा है, but 5 volt power on करने के लिए ज़रूरत नहीं है। तो ये हमारा क्या बोलते हैं, अभी हम लोग फोकस करेंगे एक जो हमारा पहला वाला है Q57 में, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ हम लोग अभी एक चीज़ देख लेते हैं, ठीक है। हमारा Q57 जो है, ये इसका जो स्टैंड बाई का सप्लाई है वो नहीं बन रहा है। अगर वो स्टैंड बाई का सप्लाई हमारा आईओ पे तो जा रहा है, बट वो स्टैंड बाई का सप्लाई अगर हमारा एक्सप्रेस स्लॉट पे जा रहा है, ये एक्सप्रेस स्लॉट पे, तो ही हमारा ये बनने पे हमारा ग्लो करेगा। तो इधर पे देख लेते हैं क्या है। इधर पे लिखा हुआ है स्लॉट 3, ओके, ये देख सकते हो स्लॉट 4, स्लॉट 3 ऐसा करके, ये 4 है, स्लॉट 4, ये स्लॉट 3 है, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं स्लॉट 3 पे क्या है, क्या वोल्टेज है उधर पे। उसका नेम जो है आपको ले लेता हूँ मैं, उसका जो नेम है वो ये नहीं होना चाहिए, ये होगा तो वो स्टैंड बाई का लाइट जलेगा, ठीक है। चलो, तो स्लॉट सॉरी स्पेस हो गया, स्लॉट 3 एंटर, ये मिल गया। देखो इधर पे 3.3 है VCC3, इसका मतलब ये वोल्टेज जो है ये 3 है, ये 3 है, दो ही मिलता है। कौन सा पिन में देख लो, ये आ रहा है 8 नंबर पिन पे, ये 9 10 पे जाता है, ये 9 और 10 पे जाता है, ठीक है। और 12 वोल्ट जाता है, 12 वोल्ट को आप छोड़ो। तो 3.3 का जो आपका ये LED है, ये जो स्टैंड बाई का LED है ना, इधर पे स्टैंड बाई का LED, ठीक है, ये नहीं जलेगा। ये अगर लाइन ऑन भी होगा, जो मैंने अभी डिस्कवर किया वो Q57 में, ओके, Q57, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी बन रहा है, ठीक है। Q57 इसका स्टैंड बाई बनेगा, तो VCC वाला पावर नहीं है, वो बाद का कोई ना कोई पावर है, उसे हम बाद में जाएंगे, वो हमारा कॉन्सर्न नहीं है। ये आपको मालूम करना है। कॉन्सर्न क्या है, आईओ में पावर नहीं है, आईओ का पावर को हमें रिट्रीव करना है, ठीक है। तो हम लोग जाएंगे SLP। ये मेरा थोड़ा प्रॉब्लम लग रहा है इस पॉइंट पे, because SLP क्यों लिखा गया है? SLP का सिग्नल तो हमारा आता है किससे? PCH से। तो ये PCH control करेगा, तो PCH control करेगा तो PCH को तो एक्टिव होना पड़ेगा, PCH तो अभी एक्टिवेट नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो लोचा है इस पर, ठीक है। तो हम लोग जाते हैं इसका बर्थ प्लेस ढूंढते हैं। ओके, तो एक चीज़ तो मिला, दोनों ही 3 वोल्ट का मॉसफेट और 5 वोल्ट का मॉसफेट, दोनों का ही गेट एक ही नेम से कनेक्टेड है, इसका मतलब एक ही साथ स्विच करेगा। ओके, तो इधर से मैंने आया, चलो बैक ट्रेस करते हैं। ये नहीं है। Okay okay, one second one second, ये तो इसमें कनेक्ट हो रहा है, तो SLP, अच्छा SLP SUSB का सिग्नल, ये देखो, ये मैंने जो सर्च किया वो लाइन ये है। ओके, ये तो ये लाइन यही है ना, एक सेकेंड मैं देख लेता हूँ। हाँ, SLP का SUSB का लाइन, ठीक है। तो एक्चुअली और किधर से जा रहा है थे, थोड़ा सा देखता हूँ। हाँ, और किधर से भी जा रहा है क्या? नहीं नहीं, वही है आपका जो SUSB का जो उधर पे मिला मुझे SLP क्या था, SLP ससफेट, ठीक है, वो यही लाइन है SLP ससफेट, ठीक है, पाथ नंबर 2, तो ये पाथ नंबर 2 है, तो पाथ नंबर 2 पे कनेक्टेड है हमारा SLP सस, ठीक है, ससफेट का सिग्नल, जिधर से वो फेट एक्टिवेट हो रहा है, ठीक है। सो इसका जो बर्थ प्लेस है वो घूम के आ रहा है इस पे SLP का सस बी में। तो चलो इधर पे नाम को चेंज कर लेते हैं, इसका सस बी कर लेते हैं इसे, देखते हैं सस बी किस हिसाब से आ रहा है। ये तो आयो से ही आना चाहिए, आयो नहीं सॉरी PCH से। चलो सस बी, ये सस बी, अच्छा भाई वन सेकेंड वन सेकेंड भाई, इधर पे कुछ ना कुछ हमें गड़बड़ लग रहा है, ठीक है, एक सेकेंड, ये सिग्नल ना कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रहा है, ये इसका नेम नहीं है, because देखो ये इसका नेम होता तो इधर पे भी वह लिखा, वही लिखा जाता ना, ये _R4 भी है। सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने थोड़ा गलत टर्न ले लिया मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है, मैं एक बार देख लेता हूँ ये किधर से, हाँ ये देखो ये, ठीक है, मैं फिर से आपके लिए पीछे जाता हूँ, ठीक है, आपको दिखाना है। देखो ये हमारा 57 एंड 50 61 का मॉसफेट है, ठीक है, दोनों का गेट SLP सास फेट से कनेक्टेड है, ठीक है। अगर मैं बैक करता हूँ, ये और फाउंड नहीं कर सकता है, ठीक है, सामने जाते हैं, ये देखो इधर से कंट्रोल हो रहा है, ठीक है, इधर से लाइन क्या वही है, लाइन वही है, ठीक है, बट ये और एक पॉइंट है, उधर पे जस्ट रेफरेंस किया था, बट वो आप समझेंगे तो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो सकता है आपके लिए। तो देखो इधर पे दो हमारा ट्रांजिस्टर है, ठीक है, आपका जो भी एमिटर है उसमें आपका आ रहा है, सॉरी ये एमिटर नहीं है, कलेक्टर है। कलेक्टर पे आपका आ रहा है 5 वोल्ट। ओके, ये क्या है, Q52 है। अगर इसका 5 वोल्ट आ रहा है 3 ऑन 6 नंबर पिन, अगर इसका गेट समझो, अगर इसका गेट में हाई वोल्टेज आएगा तो आपका ये NPN का ट्रांजिस्टर है, तो आपका क्या होगा, ये 5 वोल्ट ग्राउंड होगा और आपका SLP fate का सिग्नल इधर से नहीं निकलेगा। बट हम लोग देख रहे हैं हमारा जो ये जो लाइन है इसमें हम लोग क्या चेक किए, इधर पे जो हमारा मॉसफेट था, ये पॉइंट पे ये मॉसफेट, ये दो मॉसफेट, <coughs> ये दो मॉसफेट का गेट हाई है। गेट का सिग्नल का नाम क्या है, SLP सस्फेट का सिग्नल। तो ये सस्फेट हाई है, इसका मतलब ये मॉसफेट, ये ट्रांजिस्टर इसे ग्राउंड नहीं कर रहा है। हो सकता है इसका गेट आ रहा है और बेस आ रहा है, फिर भी इसे ग्राउंड नहीं कर सकता है, और ऐसा हो सकता है गेट नहीं आ रहा है इसलिए ये ग्राउंड नहीं कर रहा है। तो हमें फाइंड आउट करना है Q52। तो चलो फिर से हम लोग चले जाते हैं बोर्ड व्यू में। Q52 देखा कैसे बैक ट्रेसिंग हो रहा है, कितना ज़्यादा। ये सब जो भी आपका कमर्शियल बोर्ड है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। चलो ये मिला है मुझे, ये आपका जो रैम स्लॉट है या IO है उसके सामने लिखा गया है Q52। तो इधर पे IC किधर पे है हमें नहीं मालूम, ठीक है, ढूंढना पड़ेगा फिर से। तो कैसे होगा ट्रांजिस्टर और मॉसफेट, डुअल मॉसफेट देखने में 6 पिन का एक छोटा IC होगा, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ कैसे दिखने में होता है। देखो ये जो है ऐसा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इधर पे दिखा रहा है, इस पॉइंट पे लिखा गया है Q52। तो एक बार देख लेते हैं Q52, Q52, yes, ये देखो Q52, ठीक है, आपको दिख रहा है Q52, ये देखो ये Q52 ये दिख रहा है, ठीक है। तो ये Q52, ये 51, 52 और लास्ट में क्या है Q49 है। तो 51, 52 एंड 49 एक ही लाइन में कनेक्टेड है। उसके सामने पीछे में और सामने बहुत सारा रजिस्टर लगा गया है, ठीक है। तो इधर से बैक आते हैं तो ये देखो यही है, ठीक है, ये मैंने जो दिखा रहा था वही है। तो ये एक है, ये एक है, ये ओपन है, ये बंच ऑफ रजिस्टर का लाइन, इधर पे रजिस्टर भी है। तो चलो देखते हैं, ये तो 52 मिडिल में था ना, ये 51, 52, तो ये 51 है, ये 52। तो चलो पिन नंबर को चेक करते हैं, ठीक है। तो 52 में इसका पिन नंबर 6 एंड 3 में 5 वोल्ट आएगा। चलो देखते हैं 6 ऑन 3। तो पिन नंबर 1 ये है, आपको मल्टीमीटर तो नहीं दिख रहा है, ठीक है, दिख रहा है। तो पिन नंबर 1 ये है, 2 3, ये देखो 5 वोल्ट, ठीक है, तो 5 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। इसे 5 वोल्ट को ग्राउंड नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है उसे हमें देखना है। 6 नंबर पिन पे 1 2 3 4 5 6, 6 में नहीं है क्या? नहीं, 6 में भी है 4.76। तो दोनों पिन पे हमारा 5 वोल्ट है, गुड। अभी देखना है, ये देखो मैं दिखा देता हूँ, मैंने चेक किया 6 और 3, इधर पे 5 वोल्ट 5 वोल्ट आ गया, ठीक है। अभी हमें चेक करना है 2 एंड 5 बेस आ रहा है कि नहीं। बेस जो है वो कैसे आ रहा है उसे आपको देखना पड़ेगा। उधर पे जो नंबर दिख रहा था ना, देखो यही है वो, ठीक है, यही सब नंबर है। तो ये SUSB का सिग्नल है, ये आर लिखा गया है और ये किन कौन सा है, ओके ये आर लिखा गया है, मोस्ट प्रॉब्ली आपका बोर्ड में ये नहीं मिलेगा। तो SUSB का सिग्नल ये किधर से आ रहा है मालूम नहीं, बट हम लोग पहले देखेंगे बेस के। ये ट्रांजिस्टर का दो, एक ये ट्रांजिस्टर का 2 बेस है और ये ट्रांजिस्टर का 5 बेस है। बेस पे आपका वोल्टेज है कि नहीं, ठीक है, बेस 2 एंड 5। चलो मिडिल वाला, ये पहला वाला, ये सेकंड वाला, तो 2 पे कुछ नहीं है, फिर से मैं, हाँ 2 पे कुछ नहीं है, 3 पे है, 4 पे नहीं कुछ, ये 5, 5 पे है कुछ। 1 सेकेंड मैं थोड़ा रख के देखता हूँ, हाँ नहीं है। तो चलो, बाप रे ये तो मेरा ही दम निकल रहा है इसको रिपेयर करते हुए। तो ये हमने पाया <laughs> क्यों मेरा मॉसफेट नहीं ऑन हुआ, because इधर पे हाई वोल्टेज है। क्यों हाई वोल्टेज है? Because इसका गेट नहीं आ रहा है और बेस नहीं आ रहा है। तो बेस किधर से कनेक्टेड है? इससे कनेक्टेड है R669, ये आर लिखा गया है, पहले मैं देख लूँगा इधर पे आर है कि नहीं। 669 R669, ये 669 दिखा रहा है, ठीक है। तो ये Q2, ये मैंने देखा था, ये 3, तो इसके सामने उसके सामने, ठीक है। तो इसके सामने, इसके सामने, उसके सामने ये रजिस्टर। 1 सेकेंड आप नहीं देख सकते, सॉरी सॉरी सॉरी, किधर गया किधर गया भाई भाई भाई, 1 सेकेंड, मैं ही ढूंढ नहीं सकता मैं किधर पे दिखा रहा हूँ। हाँ, तो ये इसके सामने वाला रजिस्टर, ये रजिस्टर है, और इसके सामने वाला ये 3 है, और ये लास्ट वाला मोस्ट प्रोबेबली आपका 6, क्या नंबर था, 669 है, ठीक है। देख लेते हैं, चलो दिखा रहा है किधर पे, हाँ दिखा रहा है उधर पे ही, ओके, इस पॉइंट पे ही 669 दिखा रहा है, ठीक है। तो 669 ऐसा कुछ लिखा होगा, दिख तो नहीं रहा है भाई, 669 नंबर दिख रहा है आपको? मुझे तो नहीं दिख रहा है। तो कैसे हम लोग कंफर्म करेंगे ये पैड ओपन है वही है? तो कंफर्म करना दिक्कत हो गया, because इधर पे तो दिखा रहा है इसके ऊपर वाला ही पॉइंट पे है। अच्छा, ये मॉसफेट के नीचे, अब तो इधर पे चला गया और नहीं इधर पे। अरे यार किधर पे जा रहा है? 1 सेकेंड, 615 है ये। यस, इधर पे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब इधर पे लिखा गया है, ठीक है। ये देखो, ये 669, ये 669, ठीक है। तो ऐसा कुछ हमें फाइंड आउट करना है। तो ये हमारा क्यू का सेक्शन है, ये देखो ये क्यू का सेक्शन इधर से चालू, उसके बाद ऐसा दो रजिस्टर, उसके बाद ऐसा ये शॉर्ट पैड है, उसके बाद 1 2 3 नंबर। यस एग्जैक्टली, ये हमारा 2 पॉइंट है। तो चलो देख लेते हैं, आपको हाथ में रख के ही कोई वोल्टेज नहीं देख सकते हो, रजिस्टर ही नहीं है। तो इसमें 3.3 है, बट बोर्ड में कोई रजिस्टर लगाया गया नहीं है, तो ये लॉजिक तो इधर से नहीं बनेगा, ठीक है। आर इसलिए लिखा गया है, ये होता तो बहुत अच्छा होता, एकदम जल्दी जल्दी काम बन जाता, बट ये नहीं है भाई, लॉजिक बिगड़ जाएगा। तो हम लोग जाएंगे SLP SUSB में। SLP का सिग्नल तो भाई हमारा पूरा PCH control करता है। ये कैसे बन रहा है, ये बहुत जगह जा रहा है, बर्थ प्लेस ढूंढेंगे हम। ये देखो भाई, ये तो PCH है, hardware power okay, hardware power code, yes PCH है। कुगर पॉइंट, पैंथर पॉइंट, बहुत मुश्किल हो गया भाई, ये तो PCH संभाल रहा है, इसका PCH संभाल रहा है, तो PCH को ओके। चलो इधर पे हम लोग PCH का पूरा रिक्वायरमेंट देखते हैं, ठीक है। ओके, हम लोग फंस गए, बहुत बड़ा फंस गए, ठीक है। अरे यार हाँ, इसलिए लोग ना पूरा स्कीमेटिक वगैरह छानबीन के फॉल्ट फाइंडिंग करके वीडियो बनाता है, ऐसे कोई नहीं बनाता है, because ये दिक्कत बहुत बड़ा है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे। अच्छा एक चीज़ डी पावर ओके मैंने चेक किया था, डी पावर ओके इधर पे डी पावर ओके कोई मिल रहा है क्या? नहीं, ये नहीं है इधर पे कुछ डी पावर ओके वगैरह, because D power okay ऐसा एक सिग्नल है जो RTC का कॉन्फर्मेशन देता है PCH को, ठीक है। वो समटाइम IO पे भी रिसीव होता है और समटाइम ना PCH पे भी रिसीव होता है। एक बार देखते हैं डी पावर ओके, ठीक है, D power PWR okay, because ये एक इंपॉर्टेंट सिग्नल है RTC का कंफर्मेशन, because अगर RTC का कंफर्मेशन नहीं मिलेगा PCH को तो PCH वो सिग्नल नहीं रिलीज़ करेगा, ऐसा हो सकता है, ठीक है। चलो एक बार डी पावर ओके देखते हैं, मिलते हैं। हाँ कुछ नहीं है, PW पे PER हो गया, वाह, PW PWR power, ये तो अरे भाई अंधा, यही तो देखो ना इधर पे ही मिल गया। ये हमने चेक किया था ना, देखो डी पावर ओके है। तो चलो चलो भाई इसे चेक करते हैं डी पावर ओके मिल रहा है कि नहीं, किधर से मिलता है देखते हैं। Okay, because copy cut paste PCH D power okay, ठीक है, आप लोग देख सकते हो ना PCH D power okay, yes. ये एक सिग्नल है because ये PCH है, आपको दिखाता हूँ मैं। पहले हमने चेक किया था ये PCH Cougar point पे, ठीक है। तो ये हमने चेक किया था ना RTC reset, SRTC intruder, INT VRM enable, उसका ही ऑपोजिट साइड में आपका क्या है, किधर गया भाई आपका जो सास का सिग्नल पावर, अरे इधर पे नहीं है क्या? नहीं, इधर पे ही है, ये देखो SLP SUSB। तो SLP SUSB के लिए आपका डी पावर ओके होना ज़रूरी है। तो डी पावर ओके तो अंदर में CPU के अंदर, PCH के अंदर चला जा रहा है, तो हम लोग बाहर से देखेंगे कोई पॉइंट पे। ओके, हम लोग एक लॉजिक, अच्छा भाई एक लॉजिक सर्किट में आ गए, ठीक है, डी पावर ओके को ढूंढते ढूंढते। तो ये पहले चेक करना चाहिए था। RTC जब भी चेक करो, RTC का कंफर्मेशन जो है वो आपको, ये सिग्नल आपको IO से भी निकलता है, समटाइम IO पे भी ये मिल सकता है, और आपका PCH पे ज़रूर जाएगा, ठीक है। ये PCH को इन्फॉर्मेशन करता है RTC section okay है, ठीक है। तो RTC का पावर गुड है, ठीक है। ये क्या है, RTC का पावर गुड। हमने ये नहीं चेक किया, तो चलो इसे चेक करते हैं। तो हम लोग क्या आ गए, एक पूरा दिमाग घुमाने वाला सर्किट, ठीक है। ये कंपनी का क्या मतलब है मुझे तो नहीं मालूम, मैं भी इंजीनियर हूँ, ठीक है, मैं भी पढ़ा हूँ, तो इसका क्या मतलब है आप समझो। 3 इधर पे V_3VP_A बन रहा है, A आया PCH D power okay A होके। ये क्या है, ये not gate है। नॉट का मतलब है आप ऐसा बंदा समझ लो जिसको आप जितना मर्जी बोलो भाई चल ले, वो नहीं कहेगा, क्या बोलेगा जी नहीं जाना है। तो इसमें वोल्टेज देंगे तो ये इधर पे पावर देंगे 3 वोल्ट, ये 0 बना देगा। ओके, ऐसा लॉजिक है। तो पहले क्या किया इसे <laughs> देखो भाई पूरा पगला, पूरा पगला। देखो ये लाइन, ये वोल्टेज आएगा 3.3, ठीक है। पहले तो हमें देखना है R264 पे 3.3 है कि नहीं, ये सिग्नल हमारा बन रहा है कि नहीं। ये LDO होगा तो ही बनेगा, बनना चाहिए। ये बनेगा तो इधर पे आएगा, ये घूम जाएगा। U21A 21B एक IC है, उसके अंदर में not gate भरा पड़ा है, 2-4 not gate है। तो एक बार आया 3.3, इसका मतलब इधर पे हाई आया, ठीक है, हाई। मैं इधर से पेंसिल से ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, बहुत अच्छा होगा। तो ये आपका 3.3 का लाइन है, ठीक है। ये V raise होगा, REG। मैं माउस से लिख रहा हूँ, ठीक है, हाथ जो हैंड राइटिंग है वो गंदा हो रहा है इसलिए। तो पावर इधर से आया, इधर पे चला गया, ये हुआ हाई, ये हाई लॉजिक, इधर पे लो, लो फिर से इधर पे ट्रैवल करके इधर पे लो आया, इधर से फिर ये हाई हो गया। तो क्या बताया, जो देंगे उसका ऑपोजिट हो जाएगा, हाई दिया लो हुआ, लो देंगे हाई हो गया, ठीक है, ये इसका लॉजिक है। और इधर से ये R240 और R241, इसका वैल्यू 499 R है, इसका माना 500 ओम है ये। ओके, ये 500 ओम एक 10 किलो ओम से ये पास करके PCH power okay बन गया, D power okay, ठीक है। मैं इसे थोड़ा सा, सॉरी, इरेजर से इसे थोड़ा सा मैं मिटा देता हूँ। हाँ गुड, ये मेरा और एक ज़ीरो होगा, ठीक है, ये ओम है। तो ये आपका सर्किट। तो U21, तो U21 सो छोड़ो, पहले हम लोग देखते ये इधर पे जो रजिस्टर है हमारा ये बन रहा है कि नहीं। तो रजिस्टर का इनपुट आउटपुट हम लोग चेक करेंगे। R264, चलो टॉप व्यू R264, ये बहुत अच्छा केस स्टडी है। हाँ चलो, एक रजिस्टर इधर पे मिल रहा है, किधर पे है लोकेशन, थोड़ा सा मैं इसे छोटा करता हूँ, आप देख सकते हो ना भाई। हाँ अरे ज़्यादा है, छोटा कर दिया, किधर पे, ओके। ये हमारा बैटरी कनेक्टर है, उसके सामने एक कैपेसिटर, ये एक बड़ा सा क्या है भाई, ओके ये कैपेसिटर है, ये ब्रेक, सॉरी ये बैटरी कैपेसिटर बजर है। ये बजर के सामने एक आईसी है, उसके बाजू में एकदम लगा हुआ। ओके ये एक छोटा आईसी है इधर पे। ओके ये मिला, ये मिला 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 मिल गया मुझे। ये देखो ये है 264 और ओके यही है हमारा not gate का आईसी। ये देखो इधर पे ही लिखा है U21, तो U21 यही है और ये हमारा रजिस्टर। तो इस रजिस्टर में इनपुट आउटपुट में तो क्या हम लोग अभी चेक करेंगे, चलो क्लियर करते हैं। सॉरी ये नहीं, ये हम लोग चेक करेंगे इसे मैंने पहले थोड़ा इरेज कर लेता हूँ। तो पहले चेक करेंगे R264 जो मैंने देखा है, इसके इनपुट आउटपुट में 3.3 होना ही चाहिए। इस ये not gate को हम लोग नहीं चेक करेंगे, एकदम फाइनल आउटपुट में चले जाएंगे। आउटपुट क्या होना चाहिए, हाई लो लो हाई, इसका मतलब हाई टू हाई होगा। तो एक रजिस्टर से कनेक्ट कर देते तो बोर्ड तो बहुत दिन चल जाता ना, इसलिए नहीं कर रहे। तो इधर से हमारा R240 और 241 एक वोल्टेज डिवाइडर होके बनेगा, तो 3.500 है तो ज़्यादा ड्रॉप नहीं होगा। अब पकड़ के चलो 2.5 से 3.0 के वोल्टेज भी बीच में ही मिल जाएगा हमें आउटपुट। ओके तो चलो हम लोग सर्च करते हैं। हम लोग वो लोकेशन देख लिए, हम लोग इसका लोकेशन देखेंगे R240, ठीक है। उसके बाद एकदम फुल सर्च करना है R240, ठीक है। सर्च मिल जा बाप, मिल गया। अरे किधर गया? हाँ ओके, इधर पे है छोटा सा, ठीक है। मैं और भी जूम करता हूँ। देखो ये बाज़ार, ये आईसी, ये U21 है। हमें चेक करना है 264, ये इनपुट है मोस्ट प्रोबेबली, ये और ये 264, राइट। इधर पे हाँ 264, ये जो हमने देखा था इधर पे फोकस कर जा भाई। हाँ देखो ये 264 है और दिखा रहा है आईसी के कोने में, ठीक है। इधर पे लिखा है 240, देखते हैं 240, ये आईसी, ये आईसी के कोने में इधर पे दिख रहा है, ठीक है। देखते हैं 240, हाँ R240 second वाला, आपको मैग्नीफाइंग ग्लास के बिना नहीं दिखेगा। दिख रहा है R240 transistor के ऊपर, इस पॉइंट पे देखो। हाँ मैं एक बार मार्किंग करता हूँ, उसके बाद इस पॉइंट पे देखना, ठीक है। मैग्नीफाइंग ग्लास से दिखाता हूँ। ये देखो R240 दिख रहा है अभी। तो इसे भी हमें फाइंड आउट करना है कैसा है। C पहले C227, उसके बाद है R240, उसके बाद है R का 241। तो ओके, हमें 240 एंड 241 ही दिखा था ना उसमें। ये देखो 240 एंड 241 दिखा था, तो 240 241 और एक कैपेसिटर, ये है कैपेसिटर 2C जो मैंने देखा। ओके ओके गुड, ये पूरा आउटपुट में कनेक्टेड है। तो फोकस हो जा बाप मेरा भाई, फोकस हो जा, ठीक है। देखो ये आपका लिखा है कैपेसिटर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, तो ये है कैपेसिटर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, ऐसा ही लगा हुआ है, ठीक है। इसका वैल्यू ये है, इसका वैल्यू आगे लिखा गया है, तो मोस्ट ऑफ the time यही हो सकता है। तो हमें देखना है, अभी वोल्टेज चेक करना है, ठीक है। बहुत मेहनत लग गया इस वीडियो बनाने में। इस बोर्ड ने इतना टाइम कंज्यूम करेगा कैसे बता सकता, अभी तक प्रॉब्लम 100% नहीं मिला, ठीक है। तो डी पावर ओके नहीं बन रहा है, ठीक है, और बन रहा है, यही आपका मेन फंडा है, ठीक है। तो पहले तो हम लोग ये हमारा not gate का आईसी है, आईसी को छोड़ना है। इनपुट पे चेक कर रहा है, इनपुट पे R264 है, तो ये आपका मल्टीमीटर, ठीक है। अब देखो देखो 3.3 इनपुट पे आ रहा है, ठीक है। ये कैपेसिटर नहीं, रजिस्टर पे चेक कर रहा हूँ, ठीक है। इनपुट पे 3.3 आया, आउटपुट में 3.3 निकल गया। इसका मतलब आईसी में हाई वोल्टेज चला गया, हाई बनेगा, उसके बाद लो बनेगा, उसके बाद फिर से हाई बनेगा। हाई का आउटपुट किस पे मिलेगा? ये कैपेसिटर पे और ये रजिस्टर पे। रजिस्टर पे चेक करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा धुंधला हो रहा है, मैं तो अच्छे से देख सकता हूँ बट कैमरा में देख नहीं सकता। यस भाई, इसका तो बन गया भाई, इसका तो ये लॉजिक भी ओके है। आउटपुट हाँ मिल गया, मिल गया, प्रॉब्लम मिल गया। <laughs> बच्चों के जैसा खुशी मिलती है वो, समझे। ये देखो इसका इनपुट में 3.3 है, ठीक है, बट इस रजिस्टर का आउटपुट में कुछ भी नहीं है। यही डी पावर ओके है। तो देखो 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 भाई, तो R2 मैं चेक कर रहा हूँ, R240 पे, या 240 इधर पे है, इनपुट पे ये आईसी का आउटपुट है, रजिस्टर का इनपुट पे मिल रहा है 3.3। तो आईसी ने काम कर दिया, हाई हुआ, उसके बाद लो हुआ, फिर से हाई हो गया, बट रजिस्टर का आउटपुट में कुछ भी नहीं है, ज़ीरो वोल्टेज। ये प्रॉब्लम है, दिक्कत है। चलो भाई कुछ तो मिला है प्रॉब्लम, बहुत अच्छा, मैं तो थक गया था। चलो देखो ये मैं दिखा रहा था, ओके, ये सर्किट को, तो ये 264 पे हाई मिला, हाई अंदर गया, लो हुआ, लो आगे गया, लो फिर से घूम के हाई हो गया, ठीक है। Not gate के हेल्प से हमने चेक किया, 240 नंबर रजिस्टर का इनपुट पे मिला 3 वोल्ट। सो आईसी ने काम कर दिया। बट ओके, मैं थोड़ा सा इसे क्लियर कर लेता हूँ, ठीक है, आपको ओके इसे हटा सकते हैं, गुड। तो इधर पे हम लोग आए तो हम लोग देखा आईसी रजिस्टर का इनपुट में हमें मिल गया 3 वोल्ट, बट आउटपुट में 0 वोल्टेज है। तो हो सकता है क्या क्या, देखो कैपेसिटर ख़राब होता तो पहले ही वोल्टेज ड्रॉप करता, कैपेसिटर ख़राब नहीं है, हो सकता है आउटपुट शॉर्ट है, और हो सकता है आपका ये 500 ओम रजिस्टर ख़राब है, ठीक है। चलो देखते हैं, पहले तो हम लोग बोर्ड को पावर ऑफ करेंगे। पावर ऑन था, देख सकते हो, power off, RTC battery open, because कोई वोल्टेज हम लोग नहीं चाहते हैं, because नहीं तो रीडिंग गलत आ सकता है, ठीक है। ये PCH के अंदर जा रहा है ना, तो हम लोग चेक करेंगे शॉर्ट नहीं है ना आउटपुट। तो तो ये आपका ये IC, ये रजिस्टर का इनपुट, इनपुट में ओके, आउटपुट ओके हो जा भाई, आउटपुट ओके भाई, PCH okay है हमारा एकदम, ये ओके, आउटपुट भी ओके, इनपुट भी ओके। ये इस साइड से मैं दिखा देता हूँ, हाथ अच्छे से नहीं लगा सकता तो ये देखो, ठीक है, और ये इनपुट इसका, ठीक है। तो अभी देखते हैं रजिस्टर का वैल्यू क्या है। 500 ओम है तो 200 में तो आना ही चाहिए। अगर इसका वैल्यू 200 में कुछ नहीं आ रहा है, ठीक है, 2 mega, okay, 1.3 mega ohm show कर रहा है, जिसका वैल्यू कितना होना चाहिए था 500 ओम। इधर पे देखो, ये 240 में चेक कर रहा हूँ, 500 ओम, 499 ओम, ये सेट 1.3 मेगा ओम चला गया, इसलिए पूरा वोल्टेज गिर गया इसका। और डी पावर ओके मिसिंग हो गया अब आपका RTC का कन्फर्मेशन। और PCH ने देखा भाई RTC आपका पावर गुड नहीं जनरेट किया बोर्ड ने, और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है आपका RTC properly okay नहीं है, और इसलिए PCH ने SUSB signal को छोड़ने से इनकार कर दिया। और SUSB signal नहीं छोड़ा इसलिए आपका ये मॉसफेट स्विचिंग नहीं किया, ये तो कर दिया बट ये नहीं किया, और ये नहीं किया तो आपका IO के पास पावर पहुंचा ही नहीं, तो आप ट्रिगरिंग करते मर जाओगे, फिर भी बोर्ड नहीं ट्रिगर करेगा, ठीक है। गुड, रजिस्टर बुक निकाल देते हैं। ये मेरा रजिस्टर बुक, ठीक है, 500 ओम चाहिए, क्लोज टू 500 ओम, ठीक है, 510 है, ठीक है, मेरे पास 510। चलो एक निकाल लेता हूँ मैं जल्दी जल्दी, वीडियो बहुत बड़ा बन रहा है, सॉरी। मैं एक इधर से रजिस्टर निकाल लेता हूँ, हाँ इधर से, एक सेकंड रुक जाओ। ओके, मैंने रजिस्टर निकाल लिया, साइड में रखते हैं बुक को। ये रजिस्टर मैंने निकाल लिया, ओके। चलो इसे साइड में रखते हैं, नया रजिस्टर एकदम काम कर जाए भाई, बस हो जाएगा फिर। तो ये रजिस्टर को मैं इधर पे रखता हूँ। चलो अभी थोड़ा सा अच्छा वाला पेस्ट यूज़ करके इसे रिप्लेस कर देता हूँ। मेरा DSO बंद करते हैं, पावर सप्लाई ऑफ। चलो हॉट एयर ऑन, थोड़ा सा पेस्ट, ये कार्ड को मैं निकाल लेता हूँ, महंगा कार्ड है।
रजिस्टर दिखने में एकदम फ्रेश है, हाँ ये निकल गया, एकदम फ्रेश रजिस्टर है भाई मेरा। अरे यार उड़ गया क्या वो रजिस्टर? अरे हवा की वजह से मोस्ट प्रोबेबली उड़ गया वो। अरे यार मेरा थोड़ा एयर ज़्यादा था। 1 सेकेंड मैं देख लेता हूँ, नहीं तो फिर से एक रजिस्टर निकालना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट वो गया मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। वो तो गया, किधर गया भाई? अरे यार फिर से निकालना पड़ेगा। किधर पे हिल डुल रहा है कुछ, देखते हैं इधर से ऐसे। हाँ मिल गया ये देखो। <laughs> आज मेरा लक अच्छा है, ये काम करना चाहिए फिर, ठीक है। यही है, एक बार चेक कर लेते हैं, ये एक बार चेक कर लेते हैं। 500 के करीब आना चाहिए, 20 इनफ है, 20 क्या 2K enough है। तो ये आपका रजिस्टर 500 के करीब, हाँ 502 एकदम यही है। घूम गया था ज़्यादा एयर की वजह से, यार पूरा ज़ीरो कर दिया मैंने। चलो अभी नहीं घूमेगा कुछ भी। तो आप लोग देख सकते हो मैंने क्या किया, इस रजिस्टर को ओपन कर दिया, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आउटपुट का रजिस्टर मैंने जो चेक किया, इसे ओपन किया और इस रजिस्टर को हम लगाएंगे और इधर पे हमारा ख़राब रजिस्टर है, ठीक है। आप देख सकते हो किधर गया भाई, 1 सेकेंड, ये पड़ा हुआ है, ठीक है, ये पड़ा हुआ है। तो चलो जल्दी जल्दी लगाते हैं, वीडियो बहुत लॉन्ग हो रहा है भाई। वो गया, फिर से गया, मेरा ट्वीज़र से स्लिप कर गया। ये नहीं लगेगा, ठीक है, मुझे और एक लगाना ही पड़ेगा। ऐसा ही होता है जब ख़राब दिन ख़राब जाता है तो सब कुछ ख़राब जाता है। इतना अच्छा मिल गया रजिस्टर, फिर से मुझे लगाना पड़ेगा। अरे मेरा जो लक है ना वो ही अच्छा नहीं है, ठीक है। चलो फिर से लेके आते हैं 500 का, फिर से लेके आ गया, ठीक है। फिर से 500, ये 500 किधर गया, ये 500, ठीक है। चलो, अरे फिसल गया मेरा ट्वीज़र से, होता है, कोई बात नहीं। चल भाई लग जा, प्रॉपरली लग गया। ये DW plus इतना अच्छा SMD है ना, क्या बताऊं आपको, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, ठीक है, एकदम एक क्लास मशीन। देखो ये रजिस्टर मैंने लगा दिया, ठीक है, ये, और ये मेरा ख़राब रजिस्टर है, ठीक है, आपको दिखेगा भी नहीं, इतना छोटा है, ये देखो, ठीक है, दिख रहा है ना। ये मैंने चेंज कर दिया, ये ख़राब है, इसे साइड में रख दो।
फेंक दो, कोई ज़रूरत नहीं। अभी ये मैंने लगा दिया इधर पे, ठीक है। चलो देखते हैं इसका रेजिस्टेंस ओके है कि नहीं। 2K में ही आ जाएगा इसका रेजिस्टेंस, तो क्लोज टू आएगा कुछ वैल्यू। यस 500 आ रहा है, 510 परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। तो अभी मोमेंट ऑफ ट्रूथ, बोर्ड क्या ऑन होगा, बोर्ड क्या होगा अभी, ठीक है। तो बैटरी लगा लेते हैं और आपका मेरा पेन ड्राइव, हाँ ये पेन ड्राइव, इससे हम डिस्प्ले देख सकते हैं, ठीक है। ये पेन ड्राइव और वीजीए भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बोर्ड ऑन होना चाहिए, उसके बाद डिस्प्ले, डिस्प्ले बहुत बात की बात है, ठीक है। डिस्प्ले आना, फ्रीक्वेंसी बनना बहुत बात, अगर सब कुछ सही रहा तो कार्ड लगा देते हैं। कार्ड लगा दिया, पावर, ये पावर मैंने इंजेक्ट करा, बोर्ड ऑन भाई, board on, auto power on हुआ, बीप, ये तो रैम बीप लग रहा है और कुछ आरटीसी वगैरह का हो सकता है। चलो एक बार बंद करते हैं, ठीक है, देखते हैं फोर्स बंद होगा नहीं, फोर्स बंद नहीं हो रहा है, एक बार बंद करते हैं, ठीक है, फिर से ऑन करते हैं, ठीक है। इस पोजीशन पे देखो, ठीक है, ओके। तो देखो मैंने जो बताया, इधर पे आपका स्टैंड बाय नहीं है, स्टैंड बाय नहीं है आपका बोर्ड में। अभी ट्रिगरिंग करेंगे तो आएगा, ये देखो ट्रिगरिंग करें तो आ गया, देखते हैं। ओके बंद हुआ, इसका मतलब रीसेट कर रहा है, ठीक है। बायोस अब ये हुआ है, ओपन किया था मैंने। आजा भाई, भाई डिस्प्ले बन गया बोर्ड में। चलो काम ख़त्म, पैसा हजम। जल्दी जल्दी आपको दिखाते हैं और वीडियो को क्लोज करते हैं, बहुत बड़ा हो गया वीडियो, <coughs> बहुत कॉम्प्लिकेटेड काम था। आया डिस्प्ले, यस आ गया, आ गया डिस्प्ले, ठीक है, आ गया, आ गया, बहुत अच्छा। रीसेट, रीसेट, ये कोडिंग नहीं आएगा, छोड़ो कोडिंग को। आजा डेल, यस। इंस्पिरन 6 क्या था, keyboard failure, CPU fan failure, system fan failure, hard disk drive failure, ठीक है, सब फेलियर, कोई मतलब नहीं। रीसेट मैं दिखा देता हूँ, इसका मॉडल नंबर कुछ तो देखा 620 ऐसा कुछ इंस्पिरॉन का देख लेते हैं। हाँ इंस्पिरॉन 620 है, ठीक है। तो प्रॉपर आपका मदरबोर्ड बन गया। तो अभी अगर मैं चेक करूँ, ओके, जस्ट उस पॉइंट पे जिस पॉइंट पे हम लोग चेक कर रहे थे, ठीक है, 3.3 रजिस्टर का इनपुट में था, आउटपुट में नहीं था। जल्दी चेक करते हैं, CPU heat हो रहा है मोस्ट प्रोबेबली। तो ये पॉइंट इनपुट पॉइंट पे 3.3, आउटपुट पे 3.3, ठीक है, एग्जैक्टली मेरा बोर्ड बंद हो गया, ठीक है।
हीटिंग की वजह से बंद हुआ है। और इधर पे बोर्ड में फिर से डिस्प्ले बन गया है। इधर पे जो मेरा मॉसफेट था, ठीक है, वो पावर इधर पे स्विचिंग नहीं कर रहा था और उसका गेट हाई था। ये देखो गेट लो हो गया। इसका नेक्स्ट वाला जो मॉसफेट है इसका भी गेट हाई था और इसलिए ये पावर ट्रांसमिट नहीं कर रहा था, ये 5 वोल्ट आ गया। और जो हमारा आईओ का पावर था 24 नंबर पिन, तो 5 10 20, सॉरी 5 10 15 20 25 24, ये देखो 3.3 बन गया, ठीक है, आईओ का। तो एकदम बोर्ड रेडी, 100% ओके बोर्ड, ठीक है। बोर्ड देख सकते हो, बोर्ड में डिस्प्ले बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। CPU heat हो रहा है बहुत, मैं बंद कर देता हूँ। तो केस स्टडी तो बहुत ही गजब का था, ठीक है, मुझे भी बहुत मज़ा आया इस काम को करने में। I think जो अभी तक देख रहे हैं वो उन्होंने बहुत कुछ सीखा है आज का ये वीडियो से, ठीक है। कैसे ट्रेस करते हैं, कितना इंपॉर्टेंट है, देखा आरटीसी का सेक्शन, आरटीसी का पावर गुड ध्यान रखना है, आरटीसी का पावर गुड क्या, D power okay, PCH D power okay से इधर पे लिखा था, वो डी पावर ओके बोला जाता है, वो डी पावर ओके नहीं मिलेगा तो इस बोर्ड में क्या हुआ, आपका PCH ने SUSB का सिग्नल रिलीज नहीं किया, SUSB ही आपका पहला वाला ट्रांजिस्टर का कंट्रोल करेगा। उस ट्रांजिस्टर कंट्रोल होते ही ये ट्रांजिस्टर, ये मालूम है ना, ये ट्रांजिस्टर पे हमने चेक किया तो गेट में हमारा वोल्टेज नहीं था और वोल्टेज PCH control कर रहा था, तो हमें इधर पे मिल गया। तो हम लोग क्या किया, इधर पे हम लोग चेक किए तो हम लोग मालूम पड़ा ये जो गेट है इसका बेस है ये कंट्रोल नहीं हो रहा है, इसके कारण से आपका 5 वोल्ट इस ट्रांजिस्टर पे आ रहा है, मॉसफेट पे आ रहा है और ये मॉसफेट स्विचिंग नहीं कर रहा है, ठीक है। एक सिंपल सर्किट, बहुत सिंपल सर्किट, बट कितना घुमा के काम किया, कितना घुमा दिया। बट इसमें भी आपको दिखा इधर पे लाइट दिखा आ गया इधर पे, बट इधर पे स्टैंड बाय नहीं बना, स्टैंड बाय बनेगा भी नहीं, ये पावर के बाद ही बनेगा। तो ये ना आप अगर समझोगे सभी बोर्ड में ऐसा है, जो आपका पावर देते इधर पे भी आ जाएगा, ऐसा नहीं है भाई। अगर होता ना तो ये सब बोर्ड में लोग नहीं फंसते। ज़्यादातर लोग एक ही चीज़ को ना सभी बोर्ड में अप्लाई करते हैं। आपको देखना है इसका पावर किधर से आ रहा है, कैसे मैंने ट्रेस किया, ठीक है। ट्रिगरिंग करते ही, ओके वन सेकेंड, ये ट्रिगरिंग करते ही वो पावर बन गया, ठीक है। डिस्प्ले आ जा बेटा, आ गया बेटा, ठीक है। प्रॉपर देख सकते हो, मेरा पेन ड्राइव भी ग्लो कर रहा है। So thank you for watching guys. अगर आपको कुछ सीखने मिला है, I think बहुत कुछ मिला है, तो आप लोग ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करो और चैनल में जुड़े रहो ऐसा ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। और आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है मुझे, बहुत प्यार, बहुत इज्जत दिया है, इसके लिए आपसे दिल से धन्यवाद भाई। आप सभी जुड़े रहो, ग्रुप से कनेक्टेड हो जाओ। बहुत अच्छा एक्टिविटी हो रहा है, सभी लोग काम कर रहे हैं उधर पे, बहुत अच्छा, ठीक है। सभी को एक साथ आगे बढ़ना है, ठीक है। आप ये वीडियो देख लो, आपको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। एक ऐसा ही केस स्टडी ज़रूर बनाऊंगा लैपटॉप के ऊपर, ठीक है। लैपटॉप का बोर्ड आने दो, बना दूंगा। DSO के ऊपर वीडियो बहुत लोग चाहते हो, DSO के ऊपर वीडियो का प्रिपरेशन चल रहा है, टाइम मिलते ही बना दूंगा, 1.5-2 घंटा लगता है ना, बना दूंगा। टाइप सी का ऊपर भी वीडियो चाहते हो, उसके ऊपर एक बोर्ड चाहिए मुझे, टाइप सी का बोर्ड ही नहीं आ रहा है। टाइप सी का बोर्ड मिल जाता तो अच्छा होता, नहीं तो स्क्रैप में मेरा बहुत सारा मदरबोर्ड इधर पे पड़ा हुआ है सब बबल रैप में, उससे ही एक स्क्रैप उठाऊंगा। अगर नहीं आता एक मंथ में तो उससे ही स्क्रैप उठाऊंगा, उससे ही आपको सिखा दूंगा, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है, जो आपको चेक करना है, जो क्या है उसका कॉन्सेप्ट वगैरह सब कुछ आपको सिखा दूंगा, ठीक है। बट उसके लिए आपको रुकना है, DSO सामने ही आएगा। और ये वीडियो मिल गया, बहुत अच्छा है। और एक इससे पहले एक वीडियो मैंने डाला है, मैंने ऐसे ही प्लान किया है, वो भी बन गया है, वो है AIO के ऊपर, SR का AIO tripping problem, वो भी एक नंबर केस था। बट ऐसे अगर केस को सॉल्व कर सकते थे तो आपको बहुत अच्छा लगता, बहुत मज़ा आता जितना इसमें मज़ा आया। बट वो कर नहीं पाया because वो कस्टमर एकदम जल्दी जल्दी मांगा था, ठीक है। जब 2-3 घंटे में उसे हमें देना पड़ा, ठीक है, 2-3 घंटे में उसे हमें देना पड़ा, तो इसलिए बहुत सी वेट कर गया। तो इसके लिए मैंने क्या किया, वो वीडियो, वो पिक्चर मैंने उठाया और जैसे मैं वीडियो दूंगा, अभी तक वीडियो बनाया नहीं है, ठीक है, मेरा दिमाग में है मैं कैसे बनाऊंगा वैसे आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो चलो बाय बाय गाइस, अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करो, ठीक है। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जुड़े रहो चैनल पे, ठीक है। थोड़ा वीडियो का फ्रीक्वेंसी कम है, बट जब भी आएगा एकदम ज़बरदस्त केस के साथ आएगा, ठीक है। चलो बाय।